वेल्कम बैक सुडेंट्स बी ए प्रोग्राम समेस्टर फोर में आपका एक पेपर है अन्या गाधिया विधाएं के नाम से बिटा यह डियो में, S.O.L. में, N.C.Web में सभी जगा पर है बिटे और N.E.P. 2020 के अकॉर्डिंग एस इलिबस है आपका तो इसके important questions जो बनते हैं उनको मैं आज की वीडियो में आपके साथ share कर रही हूँ हलांकि मैं ऐसा कोई दावा नहीं कर रही हूँ कि यही question आपके आएंगे लेकिन फिर भी जो question मैंने आपके देशी सलक्ट किये हैं आप पूरे साल में नहीं कुछ कर पाएं हैं या बहुत बहतर नहीं भी कर पाएं हैं तो आप इस वीडियो को देख लीजिए I think कि आपके पूरे paper के लिए यह एक वीडियो काफी होगे बिटा तो चलिए शुरू कर लेते हैं हम लोग कुछ questions मैंने आपके लिए इसमें सलक्ट किये हैं जो कि मेरे हिसाफ से paper में आ सकते हैं बिटा तो पहला question मैंने लिया है राम चंद्र शुक्लिके निबंध लोब और पृति की अंतर वर्स्तु पर प्रकाश डालते हुए उसकी भाषा शाली का विवेच्चन कीजिए तो बिटा कभी भी आपसे question direct नहीं पूछे जाएंगे NEP20 के according आपसे application based questions पूछे जाएंगे आम तोर पर question गुमा फिरा कर पूछे जाएंगे हलाकि answer आपको टीक तबग उसी तरीके से लिखना होता है जैसे आप लिखते हैं थोड़ा बहुत changes आ जाते हैं otherwise answers उसी तरह से बनते हैं तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है जैसे यही question मैंने आपके लिए लिया है तो इसमें अंतर वस्तु पर पकाश टालते हुए उसकी भाषा शाली का विवेच्चन कीजिए बुमिका आप जरूर लिखेंगे बुमिका के बाद आप उसको heading देंगे इस तरिके से आप लिखेंगे तो भुमिका है राम-चंद्र-शुक्ली नहीं लोभ और पीती के बीच की अंतर वस्तु को विस्तार से समझाया है उन्होंने कहा है कि लोब और पीती दोनों ही मानव जीवन में महत्वपून भावनाई हैं लेकिन इनमें एक महत्वपून अंतर है मतलब लोब और पीती दोनों ही हमारे जीवन की महत्वपून भावनाई हैं लेकिन इनमें कुछ अंतर है तो लोब एक ऐसी भावना है जो हमें अपने स्वार्थ की प्रात्मिक्ता देने की दिशा में ले जाती है, मतलब हमें थोड़ा सा स्वार्थी बनाती है यह हमें अधिकतम आनंद और सुख की तलाश में लगा दीती है लोब जब होता है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा आनंद पाना चाहते हैं ज़्यादा सुख की तलाश में लग जाते हैं लोब एक असंतोश जनक भावना है लोब जिसको होता है वो असंतोशी रहता है उसे सुख मिल भी जाता है तो भी वो और लोब में पढ़ जाता है लोब बढ़ता चरा जाता है तो जो लोब एक असंतोश जनक भावना है जो हमें अनन्यता और दुख में डाल सकती है वहीं प्रीती एक निस्वारती भावना है जो हमें दूसरों के साथ संबंध और समर्पण में लेजाती है। यह में समरध्री और सुक्ट के साथ एक कात्मिक तकानभब कराती है। प्रีदियें काई भावना है जो हमें सहानुखूती, समर्थन और सम्बंधों के मुल्य को समजने के लिए प्रे trafficking आते हैं। के हम लोगो ने पर्था पाट 10 इंथ ख्यास में बाल गोविन भगत रहती है। जबेटें बाल गोविन भगता में वह पुत्र की जम्रितियु हो जाती है, हमेर है दूसरा वेबाह कर दीजैर नहीं है। कि मैं इनके साथ में रहूं, इनका जीवन बुरहापी का इनके साथ में बिताओं, पर वो कहते हैं कि अगर तू नहीं जाएगी तो मैं चला जाओंगा, उस कंडिशन में उसको लड़की को जाना पड़ता है, तो ये परीके से प्रेम था, प्रेम वो है कि जब आप जिसको प चाहें, और मोह है कि वो चीज हमारे पास रहे, चाहें वो खुश हो, चाहें दुखी हो, जैसे कई बार होता है हमारे पास कोई पैट है, हमारे पास रिसोर्सिज नहीं है, पर हम चाहते हमारे पास ही रहना चाहिए, चाहें खुश हो, चाहें दुखी हो, रहना हमारे पास हैं कि यह हमारा मोह है। वहीं जब प्रेम होगा, तो हम देखेंगे इस guild कहाँ पर है। ऑफ इसके लिए बहतर रहेगा, हम अगर हमारे पास अच्छे से हम उसको नहीं खार रहे हैं तो वह प्रेम है। तो लोग और मौह का यही इन त sein है, लोब तो हम जिसे पृति करते हैं उसको इंपोर्टेंट पांपर लगजाते हैं यानिकि जब हमें लोब होगा तो हम अपनी कुशी देखेंगे पृति होगी तो जिस चीसे पृति है उसकी वेज़े खुशी देखेंगे इसलिए पृति ही एक सची और सदाचारी भावना है जो हमें सच्चे सुक्की दिशा में ले जाती है रामचंदर शुकलि ने अपने रिबंध में लोब और पृति के बीच की इंतरवस्तों को व्याक्यात किया उन्होंने कहा है कि लोब और प्रीति दोनों ही मानव जीवन के महतुपूर्पूर्ण भाबनाओं में से हैं, लेकिन इनके बीज एक अग्रेशन से थी है, लोब एक भाबना है, जो हमें अधिक चाहने की दिशा में धकिलती है, जबकि प्रीति हमें दूसरों के प्रति इस अंतरवस्तु में राम चंदरशुक्ले ने इस पर्ट किया है, कि प्रीति ही एक स्थाई और समर्दिशील भाबना है, जो हमें समर्दि और सुख की प्राप्ति में सहायक होती है, जबकि लोब हमें अधिक चाहने की दिशा में ले जाता है, जिससे हमें असंतोश और अ आख्यात किया है, उन्होंने कहा है कि लोब और प्रीति दोनों ही मानव जीवन के महत्वपून भाबनाओं में से हैं, लेकिन इनके बीच एक अगरेशन दिती है, लोब और प्रीति ये दो विरोधावासी भाबनाई है, जो मानव ताके रूप रिखा में एहम भूमेका न लोब एक अद्रश ये बाधा है, जो हमारी आत्मा को उदासींता और असन्तोष में डाल सकती है, यह हमें स्वार्च परता में डाल सकती है, जिससे हम दूसरों से अलग हो जाते हैं, प्रीति हमें दूसरों के साथ एकता और साहनुपूती मिले जाती है, यह हमारे सामाजि और व्यक्ति के जीवन में सुक्ष और सम्रद्धी के मादियम की रूप में कारिण रहती है, लोब और प्रीति दोनों की मानब भावनाओं के महतोपून पहलू है, जिनका हमेरे जीवन पर गहरा प्रभाव परता है, लोब हमें अधिक चाहने की दिशा में ले जाता है, ज ताके हम समृद्धी और सहयोग की दिशा में आगे बढ़ सके तो यह तो थी बिटा इस लोब और पृति नाम का जो हमारा निबंद्य है उसकी अंतरवस्तु निबंद्य लोब और पृति की भाषा की बात करें दो निबंद्य में लेकप की भाषा प्रोड परिमार्जित और तत्सम प्रधाने तत्सम रूप से भीवे परहिज नहीं रखते हैं इनकि तत्सम तत्बव शब्दों का भरपूर इस्तेमाल करते हैं शुक्री जी निबंद को लेकर के गामचंडर शुक्री जी बहुत ज़्यादा रिजिड नहीं है बिर लोग और पृति के संबंद में सुत्रा अत्म कवाके रस्ते हैं फिर विच्लेशन करते हैं मतलब वो पहले एकसूँक्ति लिखते हैं पिर उसको वयाख्या करते हैं च्ब्दु विच्लेशन अराजक नहीं होती है, विचार वाक्यों और अनुच्छी दों में कसे होती है शब्दावली है उनकी साने दिकल समीप इसला की भाषा उनने इस्सेमाल किये व्याविचार खीकरू, राजधर्म, आचारे धर्म, बामर धर्म, क्षात्र धर्म प्रिति स्वरवपून, स्वायतरक्षा, स्वनिर्पेक्ष इन सब शब्दों का इसमालून ने किया है व्यासन तो यह उनकी भाषा शयली है निबंध की शयली यह है कि वह पहले इससे परिभाषा में बानते हैं फिर उसके व्याख्या करते हैं दो मिलते में जॲते भावो का सुख्षमयतासिय अधियंद करते हैं लोब और प्रिटी का लोब की परिभाषा देते हुए प्रिती से उसका अंतरसपस्ट करते हैं भाव की आविकों समझते हुए आगे बढ़ते हैं लोब किस सीमा तक बन्यादी जरूरत है कि सीमा के बाद लो लुक्ता में बदल जाता है, उधारन देते हुए अपनी बात को सिध्ध करते हैं लोब को विविन प्रकारों की चर्चार करते हैं, लोब की अलग अलग प्रकार की बताती हैं हमें और सामाजिक लक्षे के संदर्बन उसका परिक्षिंट करते हैं उसके सीमा के कहा तक लोब सही है, लोब के लोक मंगल रूप का वो सवाल उठाती है फिर लोब और असन्तोष के संबंद की वाले में बात करते हैं जो कि आधीनिक समाज में रोग की तरह पहल गया है असन्तोष मांसिक बेचानी को जन्म देता है, प्रेम में व्यक्तिगत सम्वेद नार्पत में करता का एसास कराता है प्रेम के एक आंटिक और लोग जीवन के प्रभाव की बीच उसको निखारते हैं प्रेम यानि की प्रीति प्रीती के संदर्व कर्म संदर्य के उसको भुल देते हैं रूपाक्र्षन साहचारे जन्य प्रेम में अंतर बताते हैं प्रेम भाव का जो रूप हमारे सामने उपस्तित होता तो कौल मिला करके यही आचारे शुक्र के निबंत लोब और पृत्ति की याक्ता है अंत्मिया आप किसी भूत्तर में बिटे निश्करश लिखेंगे तो निश्करश में आप लिख सकते हैं इस तरह लोब और पृत्ति के बीच की यह अंतर विरोधी भावनाएं हमारे मानविय जीवन की महत्वपून पहलों को पकट करती है यह हमें यह सिखाती है कि सच्ची सुख और समृद्धी पृत्य और समर्पन के माध्यम चे प्राप्त हो सकती है जबकि लोब हम यह संतोष और अस्थिंता में डाल सकता है राम चंदर शुक्र ने लोव और प्रीदी के विश के अंतर वस्तु को विस्तार से अत्यां सरल भाषा में सपष्ट किया है तो यह हमारा हो गया पहला प्रिश्ण पीटा इसके बाद आपका दूसरा प्रिश्ण है बसंत आ गया है निबंध के आधार पर हजारी प्रसाद ववेदी के निबंधों की विश्य वस्तु की विवेचना कीजिए बूमी का आप लिखेंगे हजारी प्रसाद ववेदी बहारतीय साहिते के प्रमुक हिंदी साहित्यकार थे जिन्होंने हमारी अपनी रचनाओं में सामाज, साहिते और साहितिक्ता के विविन पहलों को व्यापक रूप से व्यक्त किया उनकी रचनाएं सामाजिक चेतना व्यक्तित्प और समस्याओं पर विचार करने के लिए प्रेरिद करती है इसके बाद आप आजाएंगे विशय वस्तु द्विवेदी जी के निबंदों के विशय वस्तों के विवेजना करते समय उनकी मुख्यता और विशेष्टा पर ध्यान दिया जा सकता है उनके निबंद विविन विशयों पर है उनके निबंद किसकी पात पर जैसे कि साहितिक विचार, सामाजिक मुद्धि, भारतिय साहितिय और संस्कृति, राष्ट्रिय एक्ता, भारतिय भातिक विरासत और एतिहासिक विशर। उनके निबंदों में उन्होंने विभिन धारनाओं और विचारों को स्पष्ठ किया है जिससे पाठकों को समस्याओं और मुद्दों के प्रति नए रिष्टिकों और समझ प्रात होती है उनकी भाशा सररण और सुगम होती है, जिससे उनकी निवन्दों को समझना आसान होता। तो हजारी प्रसाद विवेदी जी की निवन्द, शुक्री जी की निवन्दों के मुकाबले आसान होती है। तो हजारी प्रसाद विवेदी के निबंद भारतिय साहित्य के एक महत पपून हिस्टे को दैशाती हैं, उनके निबंद विभिनिस्त मिशे उपर, जैसे के साहित्य विचार समाजिक मुद्रे, भारतिय साहित्य और सश्कुति राश्य एक्ता, भारतिय विरासात एतिहासित म बल्के उनका लक्षिय को पढ़ने वालों में नई और गहरे विचारों को जावरत करना भी होता है. उनकी भाषा सरल और सुगम होती है, जिससे उनके निबंदों को समझना आसान होता है. इसके अलावा उनके निबंद विभिन समाजिक समस्याओं और मुद्धों पर भी चिंतन करने के लिए प्रेरित करते हैं जिससे पाठा को समझाता और समाधान के दिशा में सोचने के लिए प्रेरित कहोना पड़ता है बसंत आ गया है निबंद अचारी प्रसाद ववेदी के अशोक के फूल लामक निबंद संग्रह से लिया गया है ये निबंद संग्रह उनने सो अड़ालीस में प्रकाशित हुआ था उस समय विद्धुएदी जी शांती निकेतन में अध्यापन कर रहे थे प्रक्रितिक जो दुश्य थे उनका वणन है निबंद के आरम में ही लेकक अपने आस पास के कई पेड़ पौधों का जिक्र करता है और ये दिखाता है कि इन पौधों पर मुर्दों इच्छाई हुई है इन पौधों पर उदास ही च्छाई हुई है और किसी उमंग काचे नहीं है तब इन में कोई जीवन दिता नहीं है लेकक अपने सामने के शिरिष के पेड़ में पत्तों की कमी और उसकी लटकी हुई सूखी चिम्मियों के हवा चलने पर खड़ खड़ाने की आवाज की तुलना हड़ियों की माला पहने अगोरी के मदोश हो कर चलने पर हड़ियों की से आने वाली आवाज से खरता है तक जो पेड़ है सामने शिरिष का पेड़ है इसकी पत्तियां जो हैं बहुत कम पत्तियां है और सूखी चिम्मिया हवा में चलने पर ऐसे खड़ खड़ाती है जैसे कोई अगोरी गले में हड्डियों की माला पहने चलता है तो हड्डियों की अब आच आती है शिरीश पर हजारी प्रसाथ दोविद्धी ने अरक से एक पूरा निबंद लिखा है जिसमें बसंद से ग्रीश में तक उसके फूले रहने के कारण उसे काल जाई अब वो के संग्या दी है वो भी एक ललित ने बंद है बेटा और ये 11th ये 12th क्लास में NCRT में है अभी भी लेकिन यहाना उसमें फूल आई है और नहीं पत्ते ऐसे ही लिखक नीम, केदार, मलिका, करबीर, कौरिदार के फूलों के भी ना खिलने या उन्म बसंत का प्रभाव नहीं देखने की बात करता है इसके बाद वो कुछ व्यंग्यात्मक्सवर में कहता है कि कहीं भी उल्लाज नहीं उमंग नहीं, उधर कवियों की दुनिया में हल्ला हो गया प्रक्रतिरानी नयार शंगार कर रही है और फिर जाने क्या-क्या और पुनाय जो जोड़ देकर कहते हैं कि ऐसा नहीं है या कि इसमें प्रक्रति के श्रंगार को देखने या सराने की क्षंता नहीं है वह नितांत थूंट नहीं है या कहीं यह संकेत भी देता है कि कभी लोग परम-परागत बसन्थितुर वड़ान के तेर में कभी-कभी अपने सामरे के अठारत के वी उपेख्शा कर जाते है अन्हें किवल परम-परागत बसन्थितुर वढ़नत करना ऊसमें को ब Looking प reference अपने भागय की दुर्दशा सावित करने के लिए वो अपने और परोसी द्वारा एक दिन लगाए गए काच्छनार की पेरों का उधारण देते हैं। प्रक्रती कुछ है और हम लोग कहते हैं। जो उमंग और उलास की उमर है हिंदुस्तान के युवकों में इस उमंग का अभाग है। लेखक इस प्रकार प्रक्रती के उधारण से मनुश्य या अपने देश के युवकों की मान से कवस्था पर भी टिपणिक करता है। तब बसंत को लेकर के वो अपने देश के युवाओं के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। और पेर पॉधों को संदेशा देने के बहाने संभवत है। युवाओं से कहना चाहता है कि युवक उदासी या निरुत्कायत होने का नहीं है बलकि उमंग से बरा होने का है। लेकिन फिर लेकर को प्रकृति से ही कुछ और उधारनी आदा जाते हैं। महुआ, जावुन, कर्णिकार आदे जो पुष्पित होने के लिए बसंत पर ही निर्भर नहीं रहते है। प्रकृति सभी पेर बादू पर एक सा नियम लागू नहीं करती है। उसका परियाविक्षिन कहता है, मतलब लेकर नहीं देखा है कि बसंत देश, अर्था, स्थान और काल समय से बन्धा नहीं रहता है। बसंत ऐसा नहीं किवल एक बसंत की रितु ही आएगी तब ही फूल खेलेंगे। वो दरसल मन की भावना है जो रितु या उम्र के बंधन से परे है। इसलिए लेकर इस निश्करश पर पहुझता है कि बसंत आता नहीं लाया जाता है जो चाहे और जब चाहे अपने पर ला सकता है। अंत में वो थोड़े हास्यकी मुद्रा में कहते हैं कि इस बसंत की मुवसम में इसे बुखार आया है। लेका को बुखार आया है कहीं ऐसा तो नहीं कि इसी वज़े से उसके दराज्य पढ़की पेड़ का फूला स्थकित हो गया हो। क्योंकि कभी-कभी अपनी अवस्था के अनुरूफिया में अपना परिवेशना जराता है। तो निश्करश तै कहा जा सकता है कि हजारी परसाद विवेदी जी आपने इस निबन में बहुत ही सहज़ता के साथ सामाधिक परिशितियों को प्रकृतिक साथ जोड़ते हुए स्पष्ट करते हैं और साथ में अनेक समाजिक संदेश देते हैं। इसके बद अगला प्रशन बनता है विटे रेखा चित्र प्रेम चंद के साथ दो दिन की मूल समगेदना स्पष्ट कीजिए। प्रेम चंद के साथ दो दिन बनारसी दास चतुरवेदी द्वाला लिखा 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 चितर है जिसमें चतुरवेदी जी के प्रेम चंद के घर जाने और उनके साथ दो दिन रहने का रतान्त इस इस रतांच में प्रेमचंद के साथ डो दिन की शुरूआज जिस परसंग Benson से होती है घृबनारसीदा चतुरवेडी के लिखा वैया प्रेमचंद का इक अच्छे रेखा चित्र का गुन है कि वह चित्रक दख्ति के व्यक्तितु को खोल कर पाठक की समक्ष रखतेता है, जैसा कि बनार्सी दाजी लिखते हैं, प्रेम चंद का एक गुन यह है कि उन्हें दोका दिया जा सकता है, जो उनके सरन और सहज विश्वासी व्यक्तितु का इतनी एक लाइन से ही आपको समझ में आ जाता है कि प्रेम चंद जी का वेक्तितु क्या है, आगे है लेखन की शक्ति, यह जानना सदैव रोजचा खोलता है कि एक लेखन की शक्ति का शोद क्या है, जैवीवी ने जीवन आनुभव को रजजना रूकों में किस पकाज़ा ह इस रेखा चित्र में चतुरवेडी जी पेम चंद पेस रहसे की खोज करते हैं और रहसे हैं जम कर काम करना, बताते हैं कि अगर उन्हें घर में बंद कर दिया जाए तो शायद रोग पेम चित्र जी नहीं पूज देंगे, शायद वो हो सकता है कोई गल्प लिख डालें, बत्ति कोई नहीं कोई कहाने लिखते हैं ऐसे में, अगर लेखन कमरे में बंद कर दिया जाए, पर वो घवराएं के नहीं उस जगा से छोड़ कर भाग ने दिया है, अगला एक कहाने विधा और उसका संसार, रेखा चित्र में बनारसी दास चतुरवेडी, कहाने लेखन कल बताया है, दरसल बात ये थी, कि पेमचंद जी की सम्मती में वे सवाल ऐसे थे, जिन पर अलग-अलग ने बंद लेखी जा सकते हैं, हिंदी कहानी लेखन की वर्टमान पगती के वो पेमचंद बहुत अच्छी बताते हैं, विधेशी कहानियों के हिंदी क अथाकारों पर के संबन में पेमचंद का जवाब है, हम लोगों ने जितनी कहानियां पड़ी हैं, उनमें रुसियन कहानियों का ही सबसे अधिक प्रभाव पड़ा है, अभी तक हमारे हैं एडवन्चर की कहानिया हैं ही नहीं, और जासुसी कहानिया भी बहुत काम है, जब उन्हें पूच प्रेमचंद का सरुषेट कहानी लिखन बताते हैं, और संसार की सरोतम कहानी के सवाल पर जवाब है, यह बतलाना तो बहुत मुझकिल है, मुझे याद नहीं रहता, मैं भूल जाता हूं, यह बूल जाता हूं कि सरुषेट कहानी कौन सी है, रविन्द्र नाक का उलेख आत प्रेम्चंद की कहानी समंदिर उचियों को पता चलता है अब ततकालिन कहानी लेखन पर इद्रश्य पर भी प्रेम्चंद की द्रश्टीचे को ज़रूरी बाते प्रकट होती है ध्यान देने की बात हैं कि उस ट्रेम पर क्या चल रहा था लिग कहानी लिखन के बारे में लोगों के मन में क्या विचार चल रहे थे, क्या पज़ितिया थी उनके बारे में भी पता चलता है अब ध्यान देने की बात यह है कि यह संबाद उस दौर का है जब कहानी लेखन पर आलोचना और समीख्या का लगभग कोई ध्यान नहीं होता था आगे है लेखन का अर्थ शास्तर प्रेम चंद अपने युग के बहुत लोग प्रिय लेखन भी थे और उनके पाठाकों के संख्या भी कापी ज़्यादा थी इस तथ्या से अनुमान हो सकता है कि उन्हें अपने लेखन से अच्छी खासी आमद्नी होती होगी चतुरवेदी जी बताते हैं प्रेम चंद अपनी पुस्तकों से जो आमद्नी होती थी उसका एक अच्छा खासा भागांस और जागरण के गाते में चला जाता है कितने पाठकों को यह अंदाजा होगा कि अपने गरंथों के कारण धनवान हो गएंगे प्रेम चंद पर यह सर्वता भ्रमातमत था मतलब गलत था चतुरवेदी जी इस बात को दुर्भागे पूंटे आते हैं यह विदित्या कि प्रेम चंद अभी पुस्टकों का प्रकाशन स्वयम करते थे आता है रोयल्टी का विवाद भले उन पे समक्षना हुआ हो तथा पिलेखा को उसके परिश्रम का संपून फल मिल सके यह सवभागे आज भी दोड़ लग है तो यह था प्रेम चंद जी के साथ में इनके दो दिन आगे निश्करश एक रेखा चित्रत भी सफल माना जाता है जब वर्नेत व्यक्ति के वेशए में अधिक से अधिक बातों का पाठक को पता चले इस उद्देशे से बनार्शी दाचतुरवेदी जी सफल रही है क्योंकि इस रेखा चित्र को पढ़ने के बाद प्रेम चंद के सामाजी तथा आर्थिक सिति का पता चलता है बनार्शी दाचतुरवेदी के रेखा चित्रों की शैलीगत विशेष्टा है बता है तो रेखा चित्र का शिल्फ पक्ष भूमिका लिखेंगे और इश्का जरूर लिखेंगे को चंद में आपके तो बनार्शी दाच चतुरवेदी के रेखा चित्रों प्रेम चंद के साथ दो दिन की आधार पर उनके शिल्फ को निम्डिति बिंदों के आधार पर समझा जा सकता है बीटा हैंगे राटफ के पास किसी कंच में Lathe लिखने हैंगें के लिखिए अगर आपके पकी पास किसी कोचन में फाइदा आपके पुछें पनाग सकते होतें अब कल्पना मनासी दाथ चातुर में दी बहुत पड़े लिखिये और विश्व साहिते के अध्यता थी उन्होंने अंग्रेजी रेखन के शेष्ट गद्येलेकों को कुई बात चमने पूरी जानकारी थी वे जानते थे किके वल तत्थियों के आधार पर शेष्ट रचना नहीं की जा सकती इस रेखार्चित्र में भी उन्होंने कल्पना का परियाथ उप्योग है कल्पना भी ये शेष्ट के प्यारम में ही प्रेंटन के पद्र के अनुसरा शूखे तालाब को वे उनके व्यक्तित्यों की सम्रुद्धी के साथ इस तरह जोड़ते हैं कि पाठक देखता रहा जाता है वे शुष्क बनियापन से कोसो दूर है और बेनियापार्क का ताड़ाव बले ही सूप जाए उनके निर्दै सरोवर से सरस्ता कदापी नहीं जा सकती ऐसी बाशा का इ जब कूत पड़ेंगे और प्रेमचंद जी वहीं बैठे रहेंगे यह दूसरी बात है कि प्रेमचंद जी वहां बैठे बैठे कोई गल्प लिखता लें गल्प यान की कहानी लिखता लें आगे अगला गुन होता है बिठा रेखाचित्र का पहला गुन होता है कल्पना में उन्हें भी गुणों के रूप में व्यक्याइद कर देते हैं, उधारन के रूप में प्रेम चंजी स्वर्गिय का विवर शंकर जी की तरह प्रवास से ड़ते हैं, जब पिछली बार आप दिल्ली गए थे तो हमारे एक मित्रने लिखा था, पचास परश की उम्में प्रे सब्सक्राबर चल रहे हैं, फिर भी उनकी सरलता तता विवेक शील्था ने उनके ग्रह जीवन के सवंदर एको अक्षून तता अविच्रित बनाए रुचता, रेखार चित्र की बेटा ये विशेष्टा होती है कि उसके अंदर चित्रातना होनी चाहिए और रोचता होनी चाहिए, तो रेखार चित्र की शुरुआत में प्रेम चंड का चित्र चत्र चत्र विवेदी जी उतारते हैं, मूचों के बाद जरूत रेपन फीजदी सफेद हो गई है, उम्र भी करीब-करीब इतनी ही है, परमातना होनी शतायू करें, यह कि हिंदी वाले उनी की वज़ आज दूसरी वालों के सामने मूचों पर ताव दे सकते हैं, मतलब हिंदी हिशान और भाषाओं के मकाबली प्रेम चंड जैसे लोगों की वज़े से ही है, इसलिए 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 उनकिया यू लंबी करें, इसलिए उनके व्यक्तिव दका चित्र भी प्रसुत करते हैं, प्रेम चंड जी में सामराजय वाधिता का नामों निशान नहीं, यानि क्योंकि चीह उबर इसलिए अपने आपको रॉब नहीं गाट थे हैं, कदके छोटे हैं, शरीर निर्बल सा है, चेहरा भी कोई प्रभावशारी नहीं, और श्रीमती शिवरानी जेवी जी हमें अंदर या बट रहा था, प्रेम चंड जी जरा देर से पहुंचे थे, पर उनकी उन्मक तनासी की जोती पर जो एक सीधे साधे, सच्चे हैसने हमाई ह्रदय से ही निकल सकती है, कोई भी इसा ह्रदय राज कुमारी पतंग वता अपना जीवन इचावर कर सकती है, रेखा चि जाते हैं, फ्लो होया विल्कुल उनकी बातों में, कहां वो एक्डम से ईनकी रूप रिखा की बात करते हैं, पर एक्डम से उनकी हसी को उसके उपर हावी कर देते हैं, तो भाशा की सरल था, बनारसीदा जी बड़ी सरल और सहरा बहाशा में प्रेम चंड जी की रेखा तो निश्काष क्या निकलता है, देखिए इसमें रेखा चितर की सारी की सारी विशेष्टा हैं आ गई वेते, मैंने आपके लिए रेखा चितर की क्या क्या विशेष्टा हैं होती हैं, क्या तक्पू होती हैं, यह कांकी है, नाटक के, सांस परण के, सबके लिए अलग से भी के रेखा चित्र प्रेमचंद जी के साथ दो दिन में भारत के महान लेकक प्रेमचंद का एक अंतरंग तथा प्रामाडिक चित्र पस्तुत होता है। रेखा चित्र का सबसे बड़ा मुलिय यही है कि इसे पढ़कर हम प्रेमचंद को ईश्वर या देवता नहीं समझने रखते हैं। ठकुरी बाबा की चारित्रिक विशेष्टाओं को बताते हुए ठकुरी बाबा की मौल सम्वेदना पर पक्राष्टा लिए। इसके उपर मैंने प्रश्ण बनाया है आपके लिए इसको चमद लीजेए भीटा। बाबा चारित्रिक विशेष्टाओं तो था व्यक्ति के अंदित्र संस्मारण है। यद्यपे इसंस्मारण में ठकुरी बाबा अकेली रही है। बलकि उनके लवाव विविद जीवान स्थितियों के साथ आने ग्रामेंट से फुरुष्ट, उरद जवान, बालक बालिकाएं, विदोर विद्वाएं, परितक्ति श्रियां, निसंतान दमपती, नेत्रहीन जमाता आधी जमाई, आधी अपनी अपनी जीवान संगर्ष्ट श्रियों की बदहाल सिति, ब्रामी जनों का निश्कपट भूलापन, उनकी सायोग और साहेता करने की उधार भावना, सामाजिक पिछड़ापन, जीवन के असहनिय दुख दर्द, पीडाएं और कष्टों के निवारन के लिए धर्मिक कर्म कांडों में विश्वास, परलो करते हैं करते हैं कि अपने समस्या, समस्या, और आकषां दुख अपस्दित हो जाता है ठाकोरी बाबा संस्मरन का आरम इस पकार होता है कि एक दिन अचानक से महांदेवी वर्मा की मन में एक महांगा कलत्वास करने का विचार राता है और वो अपनी सहायका सहयोगी भक्तिन से इसकी तैयारी करने का आदेश देती है भक्तिन अनिच्छा से सभी जरूरी चीजों के संग्रा के साथ पूरी तैयारी से संगम सर में समुद कुप के किनेगर पहुंच जाती है और अवश्यक्ता नुसार एक सामाने सुधापुन पर्ण कुप्टी का निर्मान मल्लाहों से करवाती है संक्राती के एक दिन पहरे संद्या समय में ग्रामिन यात्रियों का एक दर्ण के कुटी के बरामदे में आवश्ता है और एक प्रद के नेत्रतों में अनेक बालक बालिखाउं तोड़ यह वास्रीयों और पुर्षों आदिके समिल बीर थी लगे प्रद्द की आत्मियता से प्रभावित महादेवी विर्मा उन सब को अपने कुटियां में रहने की अनुमती दे देती है दीरे-दीरे कुटि में इन सब लोगों ने अधिकाज जमा लिया इन सभी का होलिया और रूप रेखा बड़ा ही कारुनिक और धैनी था बड़ी ही खराब इससे थी सकी इस भीड में एक सूर्दास, एक टॉड़ पंदित, दो किशोर बालाग दो व्रद्धाएं सुमिरने लिए एक युवा आदी अब महादेवी की कुटि के निवासी थे युवा महिला जो थी उसने महादेवी उन्हा का विशेर सुप से ध्याना कर्शित किया उसने लाल किनारी की मटमरी दोती को नाफ तक कीच का गुंगट कर रखा था उसके हाथ की मोती कच्ची शर्वती रंकी चूड़ियां और पाउं में कुछ धीले पतले कड़े ताथा दो दो विच हुए और उसकी भिन और विशेर सामधिक सितिका परचय देती थी गुंगट से बाहर निकले मुख की आँच से वो एक समाने महिला लगती थी ना बहुत सुंदर लगती थी नहीं बत सूरत लगती थी वो एक अनले श्यामांगिनी यूर्ती बाहर बादों के गड़े खोल खोद कर चूरा बनाने में लगी हुए थी उसके गुलाई लिये हुए लंबे रूखे और उबरी हड़ियों वाले मुपर चूटी नथ थी उसके सफेद बूटीदार लाल लहंगे की काली गोड़ फटकर यहां महां से उगड़ी हुई थी उसकी पेली पुरानी ओड़नी में से व्यक्त दुर्वल शरीर जल्दी-जल्दी बालू निकाले में लगा हुआ दो कमजोर से थी और जल्दी-जल्दी बालू निकालकर चूले बनाने का काम कर रही थी यहां पर बच्चों की हारत और भी जदा करभ थी व्रद्ध युवा स्रीयों के पास ने वही एक और दो सामली की शूरियां थी जिनके गोल मोहों पर जूलती उल्ची रूखी और मेरी लटे मानो दर्डी रिता की गरीबी की कहानी कह रही हूँ दूसरी और फटी दरी के टुकडे पर एक बाले का सो रही थी एक अन्य बालक खंबे से टिकर बैटा हुआ आखी मलकर रोने की वही का बाज़ार था इन सभी ग्रामीन लोगों की भीड को एक बरामदे में कबजा किये हुए देखकर मादेवी वर्मा की चायका जोती भक्तिनों आगबर बूला हो जाती है लेकिन मादेवी उसे शांद करा देती है ठकुरी बाबा से मादेवी की पहली ठीक से मुलाकाज़ो होती है संक्रांती के दिन के स्नान के बार सुबर पनकुटी में होती है रद दोनों हाथों में दो दोने समाली हो सामने आखड़ा होता है यहां पर महादेवी वर्मा ने ठकुरी बाबा का काफी विस्तार से वर्नन किया है ठकुरी बाबा तिलका लड़ो, घी, आम के अचार की एक फांक और ड़ी महादेवी वर्मा को देने के लिए लेकर आए थे उनके स्ता अनेक बार वाना करने पर भी उनकी थाली में डाल दिया और इसी दिन से महादेवी वर्मा का संबाने ग्रामे नतितियों से साचरे जने स्ने में बदल किया था महादेवी वर्मा युनिवर्स्टी से लॉटकर आती तो ये गामिंडो पर्ण कुटी में उनके पैर रखते ही जलपान के लिए वेविदर और सर्वथा नवी इंजन लेकर उपच्छते हैं नई नई चीजे रिक्या जाते हैं कल्पवासी एक ही बार खाते हैं जब कल्पवास में रहते हैं तो खाना एक बार ही खाया जाता है और माग के करकड़ाते जाड़े में भी आग न तापने की नियम का सक्त परण करते हैं इस नियम के मूल में कुछ तो लकडी का महंगपन और अनका भाव रहता है और कुछ तो परस्यागी परंपरा भी होता है कुछ तो लकडी महांगी होती है, अनकम होता है, साथ में कुछ परमपरा भी बन गई है, तो लेकिन महादेवी तो अलाव जलाकर मचिया में बठी तापती रहती थी, इस मेले में कोई बजन सुनाता, कोई पौराने कथा कहता, महादेवी वर्मा उनकी जीवन कथा से काफी प उनकी पिता भी कभी थी, वो भी कभी थी, उनके किसान पिता में विशेष्ट दुकबंदी प्रतिभा थी, इस अंश में ठकुरी बाबा के जीवन, परियार और उनको परिवार जाले जाने का परिचाय मिलता है, उनके परिवार का परिचाय मिलता है, और साथ में उनको कैस उनके पाईवार नहीं ठगा, छला, इसका परिचा मिलता है ठकुरी बाबा स्वभाव से संतोशी और कभी थे उनकी कोई नियमी तावदनी नहीं थी बाब आई पाने के लिए वे कहीं बिरहा सुनाते तो कहीं किजी के यहां चान में बैठ का रात-रात-बर खेलों की रखवाली करते वो गी सुनाते इस कभी जनित अकर्न मन नहीं था तक कभी थे इसलिए और कोई काम नहीं कर पाते इस वजे से ठकुरी अपने भाईयों की उपेक्षा बहजाईयों के व्यंगेबान और पत्नी की मर्म पीना का कारण परते रहे कुछ समाई बाद ठकुरी की पत्नी को एक गर्न्या हुई लेकिन चिकिस्य सेवा विश्राम के लगातारा भाव के कर्म्रा उसे चिकिस्सा नहीं मिली इलाज नहीं मिला देखभाल नहीं मिली तो पत्नी जो थी वो डेड़ वर्स की बालेका को छोड़ करके उसकी मृत्ती हो चाती है अब पत्नी को खोकर ही ठकुरी वास्तवित पत्ती और पिता बन सके बालेका का नाम बेला रखा गया वो सुन्दरी थी, सुन्दर रड़की थी बाबा बेला की देखभाल खुद किया पते थे उसे पीठ में लाद कर काम करते रहते थे उसकी देखभाल के लिए मौसी को ले आए थे बेला जब 6-7 साल की हो गई तब ठकुरी ने किसी कावे प्रेमी कवेता का प्रेमी था, कोई सजातिय था, उनकी जातिका ही था भाड जातिका था, मात्र पित्रवीन जिसके माता पिता नहीं थे अनार्थ बतिजा था, उससे बेला की सगाई करके भावी जमाता को अपना काम का सिखाने लगे जो भावी जमाई था उनके होने वाला दमान था उसको अपना काम का सिखाने लगी लेकिन जमाना के शिक्षा पूरी होते ही उसको चेजक निकलाई उसको चेजक बहुत खताना भीमारी हुआ करते थी वो बस तो गया लेकिन उसे एक आँख से दिखना पूरी तरह बंद हो गया और दूसरी में बहुत ही कम दृष्टी था चिंता एक आँख तो खतम हो गई दूसरी में बहुत कम साई बची उसकी तो कभी ससुर उसकी बुड यह पाशा हुआ ठीक था तरह फं dominated शर्डू हर वश्ज मांग मेले के अक सतर गंगााती कल्पवाज करके पुन्य परमाद लमयता है और इसके साथ गाहूं के अन्य भक्तगण भिपई चलिए जली है तो इनके साथ गाउं के और लोग भी चले जाते हैं ठकुरी बाबा सुभावता है, सरल, विनम्र, सजन, भावुक और सेवा भावी विक्ति थे यह सबको अपना आतिती बनाने की हमेशा आतुर रहते हैं उसों को कुछ नकुल देने में उन्हें विशेश पकार की आननदानोब होती होती थी लोग भी इस बात का कई बार फाइदा उठाते हैं तो उन्हें बहुत थोड़ी सी चीज दे कर एक्चुली होता क्या है और स्नेह दुलार का भाव महादेवी को अपने जीवनें बहुत दिनों तक खलता रहा तो उन्हें उसकी आदत पढ़ गई थी एक तरीके से उसको बाद में वो याद करती है उसकी बाद अनेक माव मेलों में ठकुरी बाबा महादेवी वर्मा को दिखे भी और मिले भी और ना जाने कितनी ही बार ठकुरी बाबा ने उनका खिचली बजार के पुए आदि वेंजनों से सतकार भी किया और कितनी ही बार अपने जीवन का अख्यान सुना है महादेवी वर्मा को ठकुली बाबा से बिलने के बाद यह अनुभव हुआ कि जामिन भाव संपदा काव्य कला कोशल और सभाव एक शिष्टा की शहरी चतुराई जो गाम की जो भाव है गाउं की जो भाव उपता है वो शहरी चतुराई बद्दे का विमान आडंबर और भा गाउं कितना बेतर है यह बात महादेवी वर्मा को ठकुली बाबा से मिलने के बाद अनुभव हुए इन दोनों समाजों का अंतर मिटा सकना सहज नहीं हो खुद क्याती है कि शहर और गाउं के बीच में जो अंतर है उसे मिटा पाना इतना असान नहीं है इधार दो साल से माग मेले में नहीं आ रहे थी पिछली बार जब उनसे बेंट होई थी तो बहुत कमजोर हो गए थी पता चला था कि उनकी मौसी अब इस संसार से बिदा ले चुकी है तो मौसी के जाने के बार ठकुरी बहुत टूट गए थी वहापा महादेवी उनसे पूछती है कि बाब इसके बार ठकुरी बाबा का क्या हूँ यहीं पर एकाचित्र समाथ हो जाता है तो आगे है एकांकी के तत्वों के आधार पर वैश्नाव जयनद एकांकी की समीक्षा कीजिए तो वेटा भूमिका है नाटक और एकांकी दोनों द्रशे विधाई है नाटक में कई यंक होते सब्सक्राइब से आपको पेपल में काफी हेल्प मिल जाएगी, उसको आप जरुव देखिए अब बेटा, तो एकांकी में साथ तत्व देखी जाते हैं, जिसमें कथावस्तु, पात्रचरित्रचित्रण, सम्वाधियोजना, संकलंत्रय, भाषा शैली, अभिनेयता और उद्देश बतान होत अन्य तत्व के आधार पर इसका हम समिशक कर सकते हैं, क्योंकि जो ध्वनी रूपक है, जिसे रेडियो पर दिखाया, सुनाया जाना है, उस पर एक्टिंग तो नहीं होगी, तो एक शेष्ट वैष्णव जन ने पाए जाने वाले कुनों का वणन करते हुए लिखक ने, मह पर दुख भंजग दूसरे के दुख को कम करने की कोशिश करना, जन सेवा, नम्रता, एहम त्याग, कथने करनी में अभेद, याने के जो कहते हैं, वो करते हैं, पर निंदा ना करना, त्याग भावना, इच्छा शक्ती, समद्रिष्टा, समद्रिष्टा याने के सबको एक समान मानने वाला, सबको एक मेजर से देखने वाला, त्रिष्टा रहित, अस्ते याने के ईश्वर में आस्था रखने वाला, अप्राद इस युक्रती गलती होगी तो मानने वाला, माया से परी, निर्भीक, आत्म विश्वासी, मिष्ट भाशी, आदे गुनों से युक्त यहां से वो पिर उनको सारे के सारे गुन बथा लिए हैं, उसके बाद एक एक गुन को उन्होंने मातना गांदी में साबित किया, कि यह गुन उनके अंदर थे, उन्होंने जीवन बर एहम से मुक्ती पाने का प्रयोग जारी रखा, बरतन माजे, पानी भरा, दूसरों का मै से भैंकर से भैंकर संकर में बीना डगमगाई, चारा-चारी कार्ण के निश्वर्ता की परिक्षा सावित हुआ, राच्षाही के पते हुए संकर्ष को इंसात्मक रूप रिदा देखवे रुक नहीं चके और पूरा भारत गोर निराश्टा के अंदकार और निश्वर्को राश्ट्रे शाला बनबाने के पैसे वापिस कर देना, बाकोदान के पैसे जमान ना कराने पर दोशी मानना उन्हीं आस्तिय खुषित करता है, इनके वो इमानदार थी, इस प्रकार एकांकी की कथा वस्तु का सुगठित तशक और पहावी रूप सहजी देखा जाता है, क लेकिन चर्यत्र चित्रण के मार्द्य हमसे कथानक का निर्मान किया जा सकता है, एकांकी कार अपने पात्यों का चुनाव इस पकार करता है कि कथानक में सरस्ता आ जाती है, तो डक्टर राम कुमार वर्मा तो घटना से अधिक शक्तिशाली पात्र को ही मानते हैं पर एकां तो लेकिटा होनी चाहिए, मेसने साइब شवता होनी चाहिए, जाती है, पर पोद्व Пр Investment Show और समबाद आ जिए न समबाद सब ध्वनी पर यहादार ही तो बष्णब जन पर भाकर जी का एक ध्वनी रूपक है जङर बाश्नब प्रभाकर जी नी या कहें रेडियोिकां के, इसमें उनके अंतस को वाने देने वाला ये बजन मानों ने अज्ञान और जड़ता से लड़ने के लिए शक्ति प्रदान करता हूँ दक्षिन अफ्रीका हुए भारत बिना थके, बिना डरे, बराबर लड़ते रहे स्वर और सूत अधार के माध्यम से लिखक ने इस बात पर व्योश किया है कि वैश्ण अफजन वास्ता में किसे कहा जाए इसी विचार को स्पष्ट करने का इस एकांकी में गोहवागर जी ने सफल प्रयातन किया है वेद परने, वर्नाश्रम धर्म का पालन करने, कंटी पहनने, तिरत लगाने वाला एक पाखंडी हो सकता है किन्तो वस्तुता है किसे भी ओपन्यास, कहानी, नाटक, एकांकी आलिम पातों के अपनी भूमिका होती है पात जहां कथा को आगे बढ़ाते हैं, वहीं रोचक्ता और सजीवता का गुन भी स्थापित करते है नाटकों और एकांकियों में तो यही अभिनिता के रूप में होते है रंग मंचिय नाटकों एकांकियों में तो पात अभिनिता रूप में प्रभावलाते हैं लेकिन द्धपने रूपकों एकांखियों में ये सम्भाणी करते हैं, तो द्धपने के माध्यम से वादावरन, वेश-पुषा, द्रशय-सज्जय, पात्रों के सिती का ज्यानशुदा को कराया जाता है। वैशनव जन एकांकी पात्र चळदुा की धर्शति से एक सफर्स एकांकी है जिसμε्ड में वार्तों कि संक्या सी में दो सकता हैं इसी क्रम में meille pariqatpaatr के होती है वर्गण यहां पर जो है गांधी जी जो है वो ब्रगत पात है और जो की वैस्टव जनके परिच्छा है एकांकी के मन्तबर को सपष्ट काता है और कहता है कि बापकू अपने सिर्जनहार के पति शचे रही अंतरी शरण में भी जब हत्यारे की गोली उनके बक्ष पे पार हो रही थी तब भी उनके मुख से निकला है राम यानि कि है मेरे सिर्जनहार मैं तो तेरी ही शरण में हूँ तो जैसे चाहे रख चरम आत्मसयम और अनद्यूगनेता की मामने में सुकरात के बास अंसार में शायद बापू के समान और कोई नहीं पैदा हुआ उनकी अजेश सिर्टा और अभी चलता को देखकर वहद्रिष्टी अच्छी तरह समझ में आ जाता है कि हत्यारे ने उन्हें वो ली क्यों मारी थी वही उनका परम सते था वही उनकी चरम उपलब्दी थी यह उपलब्दी जो चरम मुप्ती और चरम निर्वान की है वैटनफ जन को ही प्रांप कोशल सकती है उस वैटनफ जन के दरशन से 71 पीडियां तर जाती है क्योंकि वही तो शुद्र रधर वाला है और कि वर शुद्र रधर वाला ही मशिश एशवर और मनुशः से प्रेम कर सकता है इसके लिए उस भावना से बढ़कर मुल्यवान और कुछ नहीं कि हमने किसी दूसरे के दुख में हिस्सा बताया एंकार रहित भला करने के अभिवांचे शुने पूर्ण जयालुता ही धर्म का सरोच चरूब है इश्वर ने अपने दीवानों को अजीब अजीब वेशों में दुनिया को जाचने के लिए भेज दिया और कह दिया जाओ तुम ऐसे ज्ञान का प्रचार करो जो दूसरे दुखों को दूर करें सब आँके खोल कर सखो और परवरतन का माग साफ करो इश्वर के दीवानी है वेश्टनव जन होते हैं यहां पर पात्रों के बारे में बात कही गएती है आगे है कथावस्तु कथावस्तु वो तत्व होता है जिस पर किसी एकांकी की भव अटालिका खड़ी की जाते है अर्स्तु तो एकांकी का पान मांते हैं कथावस्तु को और भारतिय नाटे शास्त्र में भी इसका में तो स्विकाल किया गया है तो कथानक मुलते है वो गटना विन्यास होता है जिसके द्वारा एकांकी की भावस्तु को रूप मिलता है कथाना कियाने कि उसका स्टोरी लाइन, तो एकांकी का कथाना का समूह नहीं है, आप इतिहास, पुरान, धर्म, लोग गाथा, समाज, राजनेती, मानविय भावना, जीवन चरिद्र या कोई प्रचारात्ना विश्यक कहीं से भी लिया जा सकता है, उसको पढ़ने के बाद, उससे देखने के बाद लगे कि हाँ, यह रील लाइफ से जुड़ा हुआ है, उसमें उत्तेजना, रोचक्ता और विस्मैता के गुंद जरूर होने चाहिए, इसके अ कारंभ हो, विकास हो और अंत हो, यही क्रमबरता प्रेक्षाकों को अंत तक प्रेक्षाग्राय में बिठाए रखते, कोई मोवी देखते हैं, अगर वो बोरिंग होगी, आपको इसमें इंट्रेस्ट नहीं डबल अप हो रहा है, तो आप इसमें छोड़के आ जाते हैं, तो वेष्ण वजन में सहजी देखी जा सकती है, धनिर प्रधान होने के कारण इसकी कथा दृष्य विधान है, अगला है संबाद योजना, संबाद नाटक का अधारबू तत्व होते हैं, और अन्य विधाओं के तुल्ला में यही नाटक और एकांक एका विशेश तत्व होते हैं, तो नाटक या एकांकी में संबाद कथा को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, उत देशे तक ले जाने में सहयक होते हैं, पात्रों का चनितर चित्रन करते हैं, मनोभावों को ग्यक्त करते हैं, तो संबादों का संशित होना, सरल होना, प्रभावी होना, प्रभाव में हो जरूरी होता है तब ही दर्षक और शॉद्दा को बांधी रखने में सफल हो पाते हैं अच्छे समवादों में समवाद का छोटा होना चुस्त होना चतौल होना पाथा नुकूल होना, चंदरवा नुकूल होना माना जाता है यही सम्भाद रोचक्ता और सजीवदा का गुन भी लाते हैं तो यह जो एकांकी है वैशनल जन कि इन सभी के सभी शैलियों पर इन सभी के सभी कचोटियों पर ठीक है विशेश मैतों होती है तो पात्यों का प्रवेश, प्रस्थान, अंतर उनकी मनुदर्शा वातावन को भारता है धनी रूपक में तो खार तर पर धनियों का विशेश रुपदान रहता है तो धनी रूपक में साथ नहीं संभाद और घटनाओं का वर्ण संक्षिप्त होता है इसमें घटनाओं की प्रमुक्ता होती है इसे साफे व्यष्नाव जाने जो है इसके संभाद सफ़ दिखाई देते हैं अगला है संकल अंतरे इंका की जो एकांकी होती है उसमें संकल अंतरे का खार ध्यान दखा जाता है संकल अंतरे का मतलब होता है जो जगा आप बता रहे हैं, उस समय जो बता रहे हैं हो और उस गयागी गटना, तीने चुज़ेगा आपस में कॉर्डिनेशन होना चाहिए, नाटक का संपूर कथानक एक ही स्थान पर घड़ित होना चाहिए, काल संगलन से मतलब है कि जिसका समय नाटक के अभिने के लिए उतने ही समय में घड़ित घटना पर कथानक कार्शित होना चाहिए, कार्या नविती से मतलब है कि कथानक में एक ही कथा वस्तु हो, उसके विभिन, अंग, सजीव, अभ्यवों के भाति एक दूसरे से आब अध्धों जुड़े हों, और प्रेष्ण जम नेकांकी में विश मस्याया उदेश एकी वरी बना रहता है, नाटक या एकांकी एक सामय एक विधा होती है, जिसमें आम आद्मी सीधे-सीधे जुड़ा होता है, क्योंकि जब तक उसका मंचन नहीं होता है, तब तक कोई भी नाटक या एकांकी सफल नहीं मानी जा सकती, और मंचन के लिए द कि अगर बात की जाए तो इसमें विष्णु पभा करने हर बात का पूरी तरह से ध्यान रखा है इसमें मधुर ध्वनी के साथ साथ वैष्णावजन का गीत सुनाई पड़ता है गीत के साथ ही सुत्रधर का गंबीर स्वर्भी उभरता है वेद पढ़ने वनाशम धर्म का पा दुख भंजक होता है गांदी जी दूसरे के दुख को दूर करने वाले हैं दूसरे के दुखदर को समझने वाले हैं मुख्य लक्षे था मनुष्य के दुखदर को दूर कर तो सुअधिन ता उस लक्षे को पाने का साधन मार रही थी उसमें कई उधारान देकर यह से जल्ना हे राम, मेरे से जन्व हार मैं तो तेरी ही रन्न हूं तो चाहिए जैसा रख उनके वहस्णाव जन्व होने का एक प्रमान है। आली बाता चाती है बटा भाशाषा शैली की? भाशा शैली नाताक या एकांगी का प्रमुक्ततु होती है। इसका महत तो इस बात में होता है कि लेखक में जिस भाषा शैली का इस्तिमाल किया है वो कतानक पात्रों और वाता वरंड के अनुकूल होना चाहिए तो नाटक या एकांकी में इसके अलावा ये भी ध्यान रखना पढ़ता कि भाषा ऐसी हो जिसे कि दर्शक आसानी से समझ ली उनकी इसाफ से भाषा जटिल ना हो क्लिश ना हो तो लेकर पात में कुद्देश यही वरना खतम हो जाएगा इसे साफ से प्रभाकर जी ने वैशनव जनेकांकी में ऐसी वाषा का इस्तिमाल किया है जो कि सब के लिए सुबोध है सुकर है यहीं कि आसान है हलाकि उन्होंने संस्कुत के तत्तम शब्दों का भी इस्तिमाल किया है जो कि पात्रानुकूल है पसंदानुकूल है लेकिन फिर भी उस समझ में आ जाते हैं जैसे कि वैशनव, रष्टभूमी, प्रेम, ईश्वर, एहम, विनमृता, बंदना, निंदा, धर्म, पाखंडी, चित, प्रतिध्वनी, मर, दुर्दशा, लक्षे, द्वन्द, आर्षे, प्रभू, द्वारक, शुद्र, शुन, समाप्त, प्रात्न, ये सबके सब शब्दों का उन्होंने इस्तिमाल किया है इसी प्रकर सहाई जरूप में गुजराती है और उदू के शब्द भी इस एक प्रधान होती है इनमें साहितिक्ता के धरातल पर लेकर जाना इनको कखिन होता है लेकिन पवबाकर जी ने बहुत अंशुदर इसका काफी प्रयाज किया है कि इसका मानवी धरातल बना रहे सके है रूपा की रोचकता बनी रहे इस तरह भी लेका का पूरा ध्यान रहा है अब्रक्स कैसा का निनमान रहे स्क है विशेहण का लेकर लेकर पनकार लेकर धनको शिप्त है गति-शीव है और बास्यक्ता रहे सयंक्वार जिन का होगीरो है बजन से, तो संकलन्त रहे कि इस तूलता से भी मुख्थ है और प्रस्तूति करण की विगलाख्यानश्यली विशेष्ट है, व्याख्यानश्यली विशेष्ट है और वणनारपार संवादो द्वरा अभी व्यक्ति प्रत्यश्य दर्शन के अभाव में भीम का निर्मान तो यह हो गया आपका नेशकर्श और यहां पर आपका क्वाच्चन का अंसर खतम हो जाता अगलाई शायद एकांकी का आलोचनात्मक मुलियां कर दिए इतना पढ़ेंगे तभी आपको थोड़ा सा याद रहेगा पेपर में लिखने के लिए बहुत प्रिसाइज चाहेंग जो लोग मुहन राकेश की जिन्दगी के बारे में जानते हैं उन्हीं शायद एकांकी हो पढ़कर यकीन हो जाएगा कि इसमें जो कुरुष पाट्र है वो खुद मुहन राकेश ही हैं कोई भी कलाकार वो चाहें नाटक उपन्यास कहानी या कोई भी विधा लिखे उसमें जीवन में देखें सुने या संपर्क में आए लोग मानस पटल परंकित अनेक भाव मिचार कलाकार को भीतर भीतर मत्ते रहते हैं उनको कहीं ना कहीं अपने साहिते में ले ही आता है उन्हें किसी ना किसी रूप में ढालने का पयास को करता ही रहता है शायद एक आंकी भी म जनाव की समस्या और उससे उठने वाली उब, निराशा, पीड़ा और संत्रास आदुनिक मानव का स्थाई भाव है। इसे ही मोहन राकेश ने अपनी रचनाव का मुराधार बनाया। इनके और भी निबन दया उपन्यास या उपन्यास अगरा पढ़ेंगे तो अदिकतर ऐसे ही हैं बिटा। मोहन राकेश अपनी हर रचना में स्वयं कोई गुज़ते नजर आते हैं। शायद एक आंकी में भी पुरुष को लगता है कि हर आदमी की अपनी अलग जिंदगी होनी चाहिए। इस्थी पूस्ती है बिना घरबार के तो पुरुष करता है कि नहीं घरबार भी हो और अलग जिंदगी भी। सिर्फ इस्थी के साथ रहने के बावजूत पुरुष की अलग जिंदगी की चाहत अस्तित्वववादी दर्शन को ही दर्शाती है। मुहन राकेश की जो एक आंकी है शायद इसको एप्चर्ट ने कहा जाता है या फिर विसंगत नाटक कहा जाता है। दुतिय विश्वयद के बाद ये रोप में अस्तित्वववादी दर्शन का विकास हुआ था इसी अस्तित्वववादी ने नाटक एक शेत्र में विसंगत नाटक के बावना को जन्म देता है। विसंगत नाटक यानि के अबजर्ड वो है जो प्रयोजन हीन है ऐसे व्यक्ति के सभी क्रियाव्यापार व्यर्थ ओ जलूल और अर्थ हीन होती है। नाटकों में व्यर्थता, निरर्ण थक्ता, अतार्थ तिक्ता और अनिश्टिता को नाटिय वस्तु के रुप में प्रसुद किया जाता है। इन तो इन नाटकों का अंतिम लक्ष है इन सब के भीतर से मनुश्य के मौलेक अस्तित्वों को परिवासित करना ही होता है। इसमें कोई संगती निजड़ नहीं आता है। शायद का संपूर्ण कथानक विसंगती बोध परियाद आ रही था इसकारनी एक विसंगत या अप्चण नाटक माना जाता है। और मध्यवर्गी दामपत्य को अपना अंतरमन टोलने को भी वश्का देता है। जिन्दगी की एक रस्ता और वही रोज मर्राकिस दितियों की आबरती आदमे को कितना तोड़ देती है। और वो कैसा अनुपव करता है इस एकांकी से इस पष्ट होता है। इन तो यहां बीजड नाटक कहने से मोहन ँकेश का तत्तक पर है, इसके पूर्ण नाटक के र견्प में विक्सित होने की संभावना को देकारेली आद विए इनकी इस को शायद विक्सित रूप में विक्सित करने का उनका मोड़ रहा होता। इस पकार मोहन दाकेश बीज नाटक जैसे कोई ओकर पूर्ण विखसित नाटक के लिए नया मार प्रशल्ट करते है हलाकि मोहन दाकेश का ये कोई योग उन्तकी सीमित हो कर रहा है बाद में लोगों ने इसको ट्राइड नहीं किया, ट्राइड नहीं किया अनै नाटक कहरोनी से सहस्ता से नहीं अपनाया, ये कम दाकेश की ये कांकी शायद से बीज नाटक की जो शिल्क पिन्यास करने की पोशिश की जाती है वो बहुत सब्सक्राइक नहीं होता है कोई ऐसा भी वीजनाटक डिखा जाए जो आयनल दाया को संगति पूण हो अर्थ पूण हो लेकिन क्या ऐसा वीजनाटक पूण होने की संभावना से लेस नहीं हो सकता बिल्कुल हो सकता है इस एक आंकी का शीर्षक अहर पूण है और संभवत रिशेट करता है इसके शीर्षा से अनेक अर्थ और भाव में कलते हैं इन सभी अर्थों और भावों और विचारों का मिला जोला पर भाव इसे कांगे के शीर्षा को धनित करता है शायद का मतलब है संभवत है May be, may not be कुछ भी पर्मानेंट नहीं है सबकुछ अनिश्चित है, दिशाहीन है अले नहीं किस्तेती है सबकुछ अनिश्चित है, कुछ भी मेरे कंट्रोल में नहीं है रंदे के केड़े में है, सबकुछ शक्के केड़े में है ना तक मैं मुख्य रूख से दो पाते है स्री और पुरुष यह दोनों दो जैवी किकाई हैं, दोनों के दोनों महिला और पुरुष को रिप्रेजेंट कर रही हैं, एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, लेकिन एक दूसरे पर निर्भत्र हैं, स्री अर्पुरुष इन नामों से एक दूसरों का रिष्टा इस पर्ट नहीं होता है, यह दोनों एक दूसरे के पति-पत्नी है, अलग ही पता चलता है, लेकिन इनमें पति-पत्नी जैसा कुछ भी नहीं है, ये दोनों रेल की पत्रियों की तरह एक दूसरी पैलल चल रहे हैं, समानता हैं, ये दोनों एक ही सत के नीचे अजनेवियों की तरह रहने को विवर्श हैं, ये पा पूरी तरह से सिद्ध का देता है। आगे भाशा, तो भाशा की दृष्टी से ये एकांकी महत्वपूनुप लग दी है। मध्यम बर्गिय दंपत्य जीवन की नेरस्ता, खाली पन, उबावपन और खोखले पन का बोद कराने बले संबाद मुहन लाकिश ने पूरी एकांकी में फैलाए हूँ है। संबादों में संदर्व गत अनविती नहीं है, लेकिन जीवन की रगों में संबाती जाती पीड़ा, भय, उब और डिक्तिता को ये संबाद पूरी तरह से स्पष्ट कर देती है। जैसे कि उधारन में पुरुष खुद स्विकार करता है कि पता नहीं क्या है मेरे अंदर, किस चीज की उदासी बनी रहती है हर वक्त। इसरी कहती है तुम्हारा मन हमेशा उन्ची जो के लिए वटकता है जो तुमसे दूर है, पास होने पर चाहें तुम्हें नहीं देखो भी नहीं और उनका सेख तुम्हें पहुंसते रहना चाहिए। नाटे संबाद जहें संक्षित हैं अधूरे संबाद पात्रों के अंतरड़न्द को स्वष्ट करते हैं बेचा कि उस पात्रों को नहीं उभारते हैं लेकिन पात्र के मन को प्रिप्टी देते हैं कहीं-कहीं संबादों को इसलिए भी दोर आया रहा है ताकि जीवन की निस् अगरी बात है अभी नियाता तो क्योंकि यह जो नाटक है शायद इसके प्रदर्शन के लिए मंच पर बहुत ज़दा संसाधनों की जिरूत नहीं पड़ेगी, बहुत ज़दा मन से सज्जा की जिरूत नहीं है, संकलंताय का रिवाय इसमें रिवाय हुआ है, देशकाल कारे और पात्र में एकता है, कहीं कोई अंतर नहीं है, इसकी भाषा बोलचाल की समाने हिंदी है, नाटक कार द्वारा गिये गए रंग ने ड्रेश अच्छी तरह से इसमें समझ में आते हैं, नाटक के संभाद पात्रों के अनुकूर है, संक्षिप्त हैं, और सीदे मुद्दो को लक्षिय करते हैं, संभाद सार तक हैं, संभाद और पात्रों की हलकत दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, मंच पर भाषा में शब्दों का ध्वनिच संयोजन, बिल्ली की म्याउं म्याउं, अंधेरे को चीर्ती और द्वन्द को उभारती, मंची अवाता और उनको भयाव से इन दोनों के स्री और पुरुष के रूप में रूपांतरित हो जाने की समस्या, अकेले पन की समस्या, पूझी वादी व्यवस्था में संभीधन शील, भावुक और विचार शील मनुष्य के अति बुद्धिवादी और अफसर वादी अंतरि में रूपांतरित हो जाने लिखते समाई जो अपनी मनों मस्तिश्क में रखे होंगे उन इत देशियों को पूरतरा प्राप्त करते हैं अता है मोहन राकेश का ये नातक एक आंकी के साथ ही बीज नातक एक्षेत्र में भी महतोपूर्स्थान रखता है उसकी एक बड़ी वेशेष्टा ये है कि केवल दो पात्रों के होने पर भी अतिनाटकी अता का आभास नहीं होता है सांके तिकता इस नाटे प्रेयोग का एक अभिन अंग है इस्त्री और पुरुष में खाली पन का बना रहा है आज के समिता की संदर्भोंने माने भी या मान सित्ता की शायद नियत रहा है तो आज कल के मध्यम वर्गिये परिवारों के वेवाहे जोड़ों का अने प्रतिंताओं सुख सुदाओं में बीता बलकि रित्ता जा रहा है अग्दसाओं तो ये इस बीत रहे या रीत रहे के बीच में जो एक अंचाहग या रित्तियां उभर रही है क्या उन्हें कभी बरा जा सकता है शायद एकांकी इसी के अभी व्यक्ति है ये एक शोक नाटे की परिध्वनी है अपनी अंतर वर्त्तु में अलगाव के बावलू शायद को एकांकी इमें ही गिना जाता है किन्तो ऐसे विर्व नाटे प्रयों के लिए मुहंदा के सदा स्मर्णिय रहेंग उनको सदा याद किया जाता रहे अगला आपका प्रशन है अंगत का पाउन मिवन्द के अधार पर श्री लाजशुक्र की व्यंग श्राली पर प्रकाष्ट है तो अंगत का पाउं श्री लाज चुकल का प्रारंबित व्यंगय लेख है अपने उक्त व्यंगय लेख मिरसना कार ने आधनिक शिष्षा संसकारों में पले बढ़े लोगों के जीवन प्रम की जहांकी दिखा कर उनके दिखावटी और धोंग से वरे जीवन संसार को जागर किया अंगत का पाउं जिसे की श्री लाज शुकले ने लिखा एक विशेष्षा का निवंद है जो कि उनकी व्यंगय शाली का उधारन है उन्होंने इस निवंद में अंगत के पाउं को एक मजाक और व्यंगय पूंड श्रीकों से देखा है उन्होंने इस निवंद में अंगत के पाउं को एक संदीहात्मक स्थिती में रखकर उसके एहमकार और रग का मजाक उड़ा रहा है जिसके जरिये उन्होंने समाज में एहमकार की भावना को जगर किया है और इसे एक विचित्र और हस्मुक दश्य के रूप में पेश हुए है श्रीला शुक्र की व्यंगे शैली में विशेष्टा इसी में है उन्होंने इस निबंद में अंगत के पाव को विचित्र और अजीब रशे के रूप में चित्रित किया है अंगत के पाव इतने भारी और भारी होते हैं कि उन्हें धर्टी की खुदाई करके गहराई में दबाना पड़ता है इससे उनकी गर्व भावना का पर्याप प्रतिने देतों किया जाता है तो शुक्ली जी ने इस विशेपर ब्यांगे रूप से इस दिशा में विचाल किया है कि कैसे एक छोटे से गधे ने भी अंगत के पाव को खुजला कर दबाने की कोशिश की और अंगत के एहंकार को चुनाती थी इस प्रकाल उन्होंने समाद में एहंकार और गर्व की भावना को मजा किया रूप में प्रसुत किया है इस निबंद में शुक्ली जी ने स्वर्ग मुक्ति और पाप की भी चर्चा की है जो इसे एक उदाहर निया ब्रचिकून लेख बनाती है उन्होंने इसे छोटे से गधे के रिष्टिकून से पेश किया जिसे टपाठगों को एक नया और बिचितर रिष्टिकून दिखाई देता है शुक्ली जी की ब्रचिकून शरी का उधरन देने वाला इंडिवन्द अदुति और मनुदंजक है जो समाज की गर्व और एहमकार को चुनाती देता है इसके माध्धम चे उन्होंने अच्छे और बुरे भावनाओं का संगर्ष किया है जिसके हम समाज की मिट्री में चीपी होई सचा ही देख सकते निश्कर्ष चे शीलाज शुक्र रचित अंगर्ट का पाओं एक मैगा पून ब्रंगे लेखे शीलाज शुक्र की ब्रंगे रचिनाओं में विविद रंग जैसे साहित है संगीत, कला, शोध, यात्रा संस्मरन, यथात, आदश, इतिहास, पुरान, शिक्षा संस्कान ब्यबसाई तथा विविन प्रकार की संस्कान को अधार करें आध्याँ इस विरंग्या में आज के समाज में चल रहे अंगत का पाउ श्री लाज चुक्र का प्रारम दियंगे लेख है अपने दियंगे लेख मेरे इसनाकार ने आधनेक शिक्षान संसकारों में पड़े वरे लोगों के जीवन की जहांकी दिखा कर उनके बनावधी पन और ढोंग से भरे जीवन को उजागर किया है आज का मध्यमबर्गी परिवार हर उस बड़े रुत्रे वाले आदमी से अपने निजी संपर के असंबत बनाई रखना चाहता है जो उसे भविशे में कभी भी लाग पहुचा सकता है समार में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो ऐसी चोच रखती है अंगत का पाउन इबंद में भी मित्र को विदा करने आये हुए लोगों में एक ऐसा ही व्यक्ति है जो प्रतियक काम की आदमी को दावत देता है लेकर इस मानशिक्ता वाले व्यक्ति को अपने व्यंगे का निशाना बनाता है उसका विवर्ण देते हुए लेकर रिखता है कि मित्र ने उन लोगों में से एक आदमी से बाते करने शुरू कर दिये जो उपर ही मन से हर काम की आदमी को दावत के लिए बुलाते है और जिनकी दावतों को हर आदमी उपर ही मन से टाल दिया करता है हमारे मित्र भी उनकी दावट टाल चुके थे इसलिए वे कहने लगे इस बार आउंगा तो आपके ही यहां रुकूंगा स्पष्ट है कि यह मित्र द्वरा यूँ ही बत कही कहने के लिए कहा गया है और चालिक दावर पर यह व्यावार एक व्यक्ति इसे भी अपने हितने साथ ते वह बड़े मीठे डंग से उसके रिदय में उतरता चला जाता है दोनों जानते हैं कि उनके भी सिर्फ स्वार्थ के संबंद है लेन देन के संबंद है वे भावनाओं की उठनता वाले प्रगार मैक्ति वाले संबंद नहीं बन सकते फिर भी दिखावा बरकरार है यहां लेखक का उदेशे शायद यही दर्शान है दूसरे पत्य व्यक्ति एक दूसरे से बरकर चाप रूसी करना चाहता है नौकर से लेकर हैं टक कैशियर अकाउंपनेर तक वे सभी मित्र के सामने व्यर्ट की उरूल जुरूल बातें करते हैं जिससे की दिखा सकें कि वे कितने वड़े हिच्चें तक हैं कुछी सब को अब ना चलने की गारण देने वनी ख़़े हैं गूंग तहल कर अपना समय कारता है पर नमित्र कहता है कि आप जाएं अपना काम देखी और ना विदा देने वालों के पास ही इस या दिक मैं तो पूर काम है तभी कि सभी खड़े हैं इसलिए वे मित्र की ओख देखकर के जिंद्री है देखिये ना मेरा काम पर एक तक्त से चल जाता है फिर भी दूसरों के लिए ड्राइं भूंगे सोफे डालने पर देखिये बाहर जाने के लिए ये सूथ पहनना पड़ता है यही कोरेशन है यही जिंद्री है जना गठिया का मरीज हूं पर मित्रों की कि वियों के चरित्र का इतना वास हो चुका है कि वह अपने विचारों के अनुरूम जीवन नहीं जीए सकते तो सामाने जन्ता से यह उमीद करना कि वह निष्ठा सिधांतों से अपना जीवन व्यतित करें या अपना काम करें वियमानी अंगत का पाउं व्यंदी जो है ये लड़कों से जूट बोलते समय अपनी बीबी से चुरा कर से निवान देखते समय वोत मांगने में बविश्य से बादिक करते समय हमारे मुँपर आ जाती होगी तो इस्तिति तो अब ये आ गई है कि हम जूट को सक्षी अधिक से है और विश्वस नहीं अधंग से बोलने ह और जीने लगी है जीवन की इससे बड़ी विड़म बना और क्या होसा है तो दिश्कर से हमारे ढूंग को जागर करने वाला अंगत का पाउन ये बंद में हास्यास पत्ता स्वय में सपष्ट है इसमें दिखावटी पन के साथ साथ अपना खोकला पन भी जागर होता है ये और खोकले पन को भी अविवयत करती है इसे दर्शाना ही लिखा का मुख्य ओदेशे है कि ये खोकला पन निसार्टा है संबेधन हीलता है और इसे ही उन्होंने नाम दिया है अंगत का पाउन अगरा आपका प्रशन है ठेले पर हिमालाय रचना का प्रतिपातिया लिखिए प्रशिद्र रचना का धर्म वीरवार्दी का प्रचलित निबंद संगर है ठेले पर हिमालाय में इसी शीशा से एक यात्रा व्रतांत संगर है ये इनका निबंद संगर है उसी किंदर इसी नाम से एक यात्रा व्रतांत है नाम है ठेले पर हिमालाय तो इस यात्रा व्रतां कोसानी के प्राक्रतिक स्वंदर है और इस मनोरम स्थर पर उनकी रोमांचा ग्याद्धा का बढ़न है यह ऐसे शीशक के साथ का रंभ होता है जो अनाया शीवाटा का ध्यान आकशित करता है ठेले पर हिमाला है तो रचनाकार अपने एक मित्र के साथ पान की दुकान पर खड करता है उसे जाते हुए देखकर अलमूड़ा से तालुख रखने वाला उनका मित्र कहता है कि बर्फ तो हिमालाय की शोगा है मित्र की बात सुनते ही तकाल ये शीशक लेखक के मन में पौन हिजाता है इन भावों को लेकर अपने मित्र से साजह करता है वो कहता है कि हिम्ड लिए मैं अपनी पत्मी के साथ कौसानी की यात्रा वर गया था। कौसी तक का रास्ता बेहत सूखा, कुरूप और उबर खाबर दिखा। उस कष्ट प्रद सूखे रास्ते पर पानी और हयाली का कहीं नाम नहीं था। पूरे रास्ते सूखे पहाड नजर आ रही थी, एक तो रास्ता कष्टों से भारा हुआ था, उस पर बस का ड्राइबर नौसी किया और लापरवा, जिसके कारण सभी आत्रियों की हलक खराब हो जो थी। लेखक अपने यास्तियों सहित, साथियों सहित कोसी उतर गए और कौसानी जाने वाली बस की प्रतिक्षा काने लगी। लगबग दो खंटे के बाद एक दूसरी बस आई जिसमें लेखक के परिफित शुकला जी थी। इन्हीं शुकला जी ने कौसानी के लिए लेका को प्रोसाहिद किया था। शुकला जी के साथ एक दूबले प्लक प्रते विए के सेन भी थे जो चित्रकार थे। जब उनकी बस कोसी चली तो रास्ते का सारा द्रश्य भी बदला हुआ नजर आया। कल-कल करती कोसी नदी के तरफ पर छोटे-छोटे गाउं, मकमली खेट तता सोमेश्वर घाटी की सुंदरता उनकी यांगो वो शुकून पहुंचा रहे थे। उनके एक सहयोगी में तुने बताया का कि इस स्थान सुजर्णनेंट से भी अधिक सुंदर है। तता गांदी जी ने भी अपनी प्रजिद अना सक्तियोग नामपुस्तक की रचना करने के लिए इसी स्थान को चुना था। कुछी दिरवाद लेका कमन निराश होने लगा। जयों जो उनकी बस कौशानी के समीब जा रही थी। उसी नदी के तब की ये सुंदर्टा समाथ होती जा रही थी। अपनी इसी निराशा भरे भाव से ये कौशानी की बसंदे पर पहुंच रही। लेकक घर्म भीर भारती ने कौसानी की सुन्दरता का जो गरन सुना था उन्हें वहाँ वैसा कुछ भी देखने को नहीं मिरा इतना ही नहीं जिस हिम्दर्शन के लिए वो कौसानी पहुंचे थे उसका कहीं कोई चिन्य नहीं था कुछी शंड में जब उन्होंने बसके उतार कर घाटी का सुन्दरे लेका तो यह सब स्टबल रह गए वो सुन्दरे इतना निश्का रंग था कि लेकक के मन में आया कि जूते उतार कर पाउं पोंच कर ही धर्टी पर रखने चाहिए लेकक के नज़े ने दूर घाटी को पाल किया और शितिस तक खेले खेट वनों नदियों के साथ बादलों के जुदलते में उन्हें परवद दिखाए दियरे धीरे बादलों के हटने पड़े कर ने उन परवदों पर बर्फ को देखा उन्हें पसंद होकर चिला कर कहा बर्फ वो देखे साथ के सभी साथियों ने उस वो देखा और देखते देखे वो परवद बादलों में फिर लोगत हो गया चण भर के लिए हिम्दर्शन से सभी के मन में अब तक कि द्यात खिनता धुमिल हो गई और पसंद हो थे उनकी रात्रे बरके ठकान पूरी तरह से दूर हो गई हिम्दा के सभी को पुनह देखने के लिए सब द्याकुर होकर बादलों के छूटने की पतिक्षा करने लगी छटने की पतिक्षा करने लगी इसी से मैं गंबी शुकलाजी बस मुस्करा कर देख रहे थे मानो ये सब पहरे ही हो देखा पसानी का चादू अपना सामान डाग मंगले में रखकर सब बरामदे में बैठे दीरे दीरे बादलों के चटने का दर्शे देख रहे थे एक एक कर घाटी के सामने के परवत दिखाई देने लगे जिस पर नई नई बर्फ जमी होई थी इस सुंदरे को देख कर लेकक अपने मन की दर्शा को ब्यक्ते नहीं करता है लेकक को लगता है कि मले की शीटलता से अपने सुक दुकों को दूर करने के लिए तपस्वी और सादक यहां आते हैं उनके मन में ये भाव भी आया कि ये बर्फ कितनी पुरानी होगी ना जाने कितने कालों से ये अभिनाशी हिम इन परवतों पर जमी होई है ये सब देखते देखते सूर्य दूर में लगा और ऐसा लगा कि धीरे धीरे ग्लेशियरों से पिगला हुआ केसर बहने लगा है अंदेरा होने पर लेखक और उनके साथी इन दृश्यों को आँखों में भरकर उठते हैं और चाय पीने चले जाते हैं अंदेरे में चांद की आगवन पर लेखक को लगता है जैसे हिम सो रहा है हिमलाय की चोटियों और हिम का दशन करने पर लेकर भारती जी को ये एहसास हुआ कि वास्तरिक और काल्पनेक सौंदरे के मीज का वेद निश्चिती पाटा नहीं जा सकता इस चड़ विशेश में लेखक स्वयम को निश्चिती में पाता है वो विचार करता है कि इस हिमलाय को देखकर लोग क्या क्या नहीं लिद देते पर मेरा मन एक कविता को दूर एक शब्द भी नहीं रचपा रहा है विशाल हिमलाय के सामने वो स्वयम की लगता से रूगरू होता है उसे लगता है कि हिमलाय उसे उसके समान ही और उचाउटने की चुनाती दे रहा है सहसा लेखक कध्यान सहयात्री सेन के द्वरा गाई जाने वाली रमेद की पंक्तियों से दूखता है सेन अत्यंत पसन्य थे और वो शीर शासन करते हुए हिमलाय को देख रहे थे उनसे पूचने पर उन्होंने लेखक को बताया कि हिमलाय को हर पस्पक्तिक से लेखना चाहते है अगले दिन लेखक और उनके साथी नीचे घाटी में उतरकर बैजनात्य आता करते हैं जहां गोमती नदी बहती हुए नजर आती है उसकी स्थच जलराशे में हिमलाय के शीखर की चाहा तैरती लिखती है आयंत में लेखकोल दर्शे का स्मरन हो राता है जब उसने ठेले पर बर्फ देखकर उसे सेंसा ठेले पर हिमलाय कह दिया था वास्तों में प्रतिध्वने की द्यर्थ चर्चा में बर्फ की वैचलर उसे अपनी इस यात्रा की याद देलाती है उसके बीतर हिम दर्शन की इच्छा पुनह जागरत हो की है और बार बार अपनी और आखशित करती है देह हिमलाय को संदेश बेजने के लिए विकर हो उठता है उलोटकर अवशे वहाँ जाएंगी क्योंकि दमन उन्हीं पवित उचायों में रंगता है ये था प्रशन मेटा थेले पर हिमलाय से कीसी बंधे बढ़ाई सांचे में नहीं करसा जा सकता है प्रतियक विधा के अपने कुछ खास गों होते हैं जो किसी एक विधा को दूसरी से प्रफट करते हैं विधा विषेश की बनावत में कुछ ऐसे तर्फव होते हैं इसके साथ ही लेकाक और पाठा के बीच आत्मी संब्द स्थापित हो जाता है और आत्मी अता के साथ व्यक्तिक्ता भी समाहित हो जाती है यात्राकार अपने कल्पना शक्ति के साथ यात्रा विशेश के व्रतांत को अत्यांत रोचक्ता के साथ प्रसुत करता है आतरा इंटर्पों में कल्पना और रोचक्ता भी समाइक्ता बरी रहती है। इस अधार पर हम कह सकते हैं कि यात्रा प्रतांत के गुरोग या विशेष्टाउं के रूप में स्थानीयता , प्र्थ्यात्मक्ता आतमीयता ब्यक्तिक्ता इवं रोचक्ता महति भुमे कानिवादिय हैं जिससे विद्ध्यातना रूप गयांड़ करती है। तो यात्रा सायतिय के विशेष्टाओं में स्थानियता ही वह मुख्य बंदु है जिसके इर्ड गिर्द संपुर्गता गुंती है। कैसे यात्रा स्थल यात्राकार की व्यत्तिगत पसंद होता है। इस पर लेखनी चलाते समय लेखा का मुक्य अद्रेशी क्या होता है। उसे स्थान विशेष के संदर्य, वहां के प्राकृतिक व्यपब, रहन सहन, आचार विचार, लोग की जीवन द्रिष्टियादी का चित्र। किसी यात्रा व्रतान के पीछे लेखक उसी वस्तु द्रिष्टिया उस्तिति या घटना को आधा सरुग ग्रेंड करता है। जिससे वह सब्चे ज़्यदा प्रभावित होता है। तो वेची यात्रा व्रतान जो है यह जो है आपका खेले पर हिमारा है। यह हिम की दर्शन कीचा करने वाले लेखक को सब्चे ज़्यदा आकाशित करता है। इसलिए उसे देखने के लिए यात्रा के लिए कौसानी का चुनाव करता है। इसलिए हिम देखना है, बर्ष देखना है, इसलिए वो स्नो देखना है, इसलिए वो कौसानी जाने का मतलो मन बनाता है, कौसानी के प्रक्रतिक स्वंदरे और भागोलिक व्याग भागपाच। सुन्दर चितर इस लेक में धर्मदीर भारती ने खीचा है। वे लिखते हैं कितना अपार सुन्दर ये विख्राता सामने की घाटी है। इस कौसानी की परवत माला ने अपने में ये जो कत्यूर की रंग बिरंगी घाटी छिपा रखी है। इसमें किनर और यक्ष ही तो वास करते होंगे। शहरी जीवन में सुन्दरे से विमुख होने की कसा उसे सालती है कि शहरी जीवन में मुझे इसारत सुन्दरे देखने के लिए नहीं मिलता है। और वो अंत तक कहता है कि मैं फिर लोटकर वही जाओंगा। लेकर अपने किसी भी याटरा में घ्याथ और अनुफू सभी तथ्ययों का विस्तार से वर्ण करने का पैयास करता है। इसे पाठक भी वही आनद प्रप्तात कर चाथे जिसे लेखक ने जिया है वुजिसे स्थान विशेश पर अपने रुटांत में लिखता है उसे तो वर्णित करता है यह साथ इस यात्रा से समध्रेद सभी दर्थिया को भी पसुत करता है यानि कि लेखक ने जो यात्रा की है उसके दौरान उसे जो facts पता चले हैं वो उनको भी share करता है तो ध्यान देने की बात यह है कि मात बूगोल या इतिहास तक से इमितना रह करके यहनि के वर उस जगा के जोग्रफी में बताता है यह तिहासकार जो होता है आपका यात्रा रुटांत लेके कि वर उस जगा के history और जोग्रफी ही मही बताता है बलकि उस जगा पर आज की तारीख में क्या समाजित परिविश है क्या वहां का रहेंस हैं, किस तरह का कलजन हैं, यह सारी बाते भी बताता है, तो लेखा कि इन तर्थियों को कथ्यात्मक रूप से सहें, जिस सरल बनाई रखने के भी पूरी कोशिश करता है, जिससे उसमें नीरस्तानार, मतब सारी की सारी जानकारी भी दे रहा है, लेकिन इ तो एक अन्यस थल पर कौसाली की भाउगलिक सिती का वडन करते हुए वे लिखते हैं सुमेश्वर की घाटी के उत्तर में जो उँची परवत्माला है उसी पर विल्कुल शिखर पर कौसाली बसा हुआ है कौसाली के दूसरी ओर धाल शुरू हो जाती है ऐसे तत्थियों का वड़न करते समय लेका कत्यांत सहज और सरल भाषा शली को अपनाता है जिसे रतांट में रोचक तत्थियों का समाविश है तक ये इंट्रेसिंग बना रहता है यात्रा सहेत्य की खास विशेष्टा होती है कि वो आत्मी अता के रंग में सराबोर हो अपना पन लगे हर जगापन आठ्था को पड़ते टाइम यह अभास हो कि रिचनाकार जो कुस भी कह रहा है उसमें उसका हदय रमा हुआ है मन से कह रहा है यह मातर ड्रशक में वस्तूओं का ड्रश्टा नहीं है ड्रशक के रूप में कि बल एक ओडियंस नहीं है बलकि यह जरूरी होता है कि अपनी यात्ता के दौरान रिचनकार जगा के बारे में इसमारकों के बारे में वहां के प्राक्रितिक ड्रश्यों के बारे में कि बल ए लिखने वाले द्रश्य और गतबे पर पहुंचकर अनुभूत होने वाले द्रश्यों को आत्मसास करता हुआ लेकक सबके साथ अपना रिष्टा स्थापित करता चलता है। मतलब रास्ते में जो चीज़े देखी उनका वर्णन करना और पहुंचने के बाद जो चीज़े देखी उनका वर्णन करना इससे पाथक का जुड़ा उस रदांस से होता चला चालता है। तो ठेले पर हिमालय में भी हम हर जगाई सात्मियता को देख सकते हैं जहें आत्रक करते समय विविद मार्गों और प्राक्रितिक दुशियों के साथ लेकक ने आत्मिय संबंद स्थापित किया है। कौसाने के संदर्य का चकित करने वाला वर्ण तथा हिमालय तथा उस पर परिवार को देखकर लेकक बेहद आत्मियता के साथ उसका चित्तन करता है। वो कहता है कि इस एक छण के हिंदर्शन ने हमें जाने क्या भर दिया था। सारी खिन्यता, निराशा, ठकावट, सब चूमंतर हो गई, हम सब आकुल हो उठे, अभी ये बादल छूट जाएंगे और फिर हिमालय हमारे सामने खड़ा होगा, निरावरत, असीम संदर्य राशी हमारे सामने अभी-अभी अपना गूंगर धीरे से खिसका देगी। तो यह आत्मियता का भाव किसी भी रचना में तब ही आपाता है जब लेखक का व्यक्तित्व उसी विस्थान के साथ एक आत्म भाव से जुड़े, मतलब लेखक खुद भी उस विस्थान के साथ एक कनेक्ट बना है। व्यक्तिक्ता यात्रा साहिते की प्रिशेष्टाओं में से सर्वातिक महत्रपुना तो कोई पर्सनली उस जगह से कनेक्ट करें। यात्रा करते हुए लेखक अपने नेजी अनुगूतियों का भी रियत करता है। यही कारण है कि साहिते की अन्यगद्य विधाओं से याधि व्यक्तिक्ता की आवश्यक्ता यात्रा साहिते में उबुद की जाती है। यात्राकार अपने व्यक्तिक्तों के छाप सहयाती उपर भी डालता है और पाथक करता है। मतब यात्राकार जो होता है जब वो यात्रा करता है तो उसकी personality का impression उसकी जो साथ में यात्रा कर रहे होते हैं उन पर भी पढ़ता है और साथ में उसके readers पर भी पढ़ता है वो अपने व्यक्तितों से सबको प्रभावित करता है यात्रा के दौरान अपने व्यक्तिकत विचारों और सुख्ष्मिन ड्रश्टी के दौरा चित्रों को अंकित करता हूँ अपने व्यक्तिकत को ही प्रसुत करता है किसी भी वस्तु और ड्रश्य को देखने की अपनी अपनी ड्रश्टी होती है हम सभी लोग किसी भी चीज को या किसी भी सीन को दिखती टाइम हमारा सब का विया क अपना एक नजरिया होता है और उन डरश्यों को पाठक तक की पहुंचाते हैं ये हमारा सब का ऐक personal opinion होता है बटे तो इस तरीके से जो कोई लेखक होता है उन द्रश्यों को पाठक तक किस तरीके से पहुंचाता है कि अनुभूती सब की साजी हो जाए ये लेखक की कलाकाली होती है तो इस रुटांत में सभी को केंद्र में रखकर स्थान विशेश का वो अवलोक होता है इस निबंद में भी लेखक धर्मीर भारती का व्यक्तित्व भाव रचना के केंद्र में है ये अपनी अन्भूतियों का वणन समय समय पर करते हुए लिखते हैं उनके विचारों की गहराई और द्रश्य के प्रतिसंवेदन शीलता के कुछ उधारन है जैसे कि दीरे दीरे मेरी निगाहों ने उस गाटी को पार किया और जहां से हरेकेद और वन शितिस के धुंदले पन्मी नीले कहरे में दूल जाते थे वहाँ पर कुछ चोटे परवतों का आभास अन्भव हुआ इन दीरे दीर रखी सकते हुए बादलों में यह कौन चीज हजो अटल है इस तरह के उधारन आपको पूरे यात्रा व्रतान में बिलते है यात्रा साहिते में वर्णन विवर्ण दैयक्तिक्ता का होना जितना आवश्यक है रोचक्ता का होना उतना ही अधिक परिहारे है यह उसका अनिवारेतम गुनिया विशेष्टा है यही वो मूल तत्व होता है जो पाटक को रचना पढ़ाने के लिए प्रेडित करता है रोचक्त्य का समावेश लेखक यात्रा व्रतान के दौरान किसी ना किसी रूप में अवश्य करता है वो किसी प्रसंग का जिकर करता है क किसी लोग कथा या किमा दंती का उलेख करता है कभी यात्रा के मारवो का रोचक वर्णन करता है तो कभी यात्रा से निमिलने वाले अपरिचित साथियों का वर्णन करता है यानि किसी ना किसी प्रकार से लेखक जीवत बनाई रखने के लिए रोचक्ता को एक टक्निकी के और आकशक हो जाता है तो बैठे बिठाए मिल गया इसके उपरांद इस रोचक किस्षे को लेखक साजा करता है जहां से यह शीशक उसे प्राप्थ हुआ तो वो किस्षा भी बड़ा मनुरंज़क है अपने लेख में की नैनी ताल से कौशाली बड़ा ही रोचक वड़ान लेकात में किया है और साथी अपरिचिस साथी चित्रकार सेन का रे देखांकन भी उन्होंने बड़ी रोचकता के साथ वसुदिक किया है पर शुकल जी के साथ यह नई मूर्ती कौन है या पतला दूमला बुझ जैसा सीखिया शेरीर और उस पर आपका जूमते हुए आना अंदरता है इन सभी विशेष्टाओं और उदाहरनों की आधार पर ये सपश रूप से कहा जा सकता है कि ठेले पर हिमालय एक सहज, रोचक, सोद्रण रचना है और यात्रा साहिते की सभी विशेष्टाओं पर खरी उतरती है यह ना केवल कौसानी के सौंदरे को सुरूची पूर्ट तरीके से सामने लाती है और प्रकृति के सानेद्य में मिलने वाले असीम सुख और मांसिक शांती को भी प्रकाशित करती है निश्चय ही यह लेख पाठप को यात्रा साहिते से जुड़ने और प्रक्रति की वर मौने की प्रिधना देखता है अगला प्रिश्ण है यात्रा वरतान ठेले पर ही माले के लेकर धर्म बीर भारती का जीवन परिचाय देते हुए उनके साहितिक यात्रा पर एक लेकर लेकर इसमें हमें लेकर धर्म बीर भारती की जीवनी बतानी है और साथ में उनके साहितिक जो यात्रा रही है यानि कि साह कभियों के मध्यवे सरवादिक रोमांटिक कभी के रूप में उपतित होते हैं। कभियों और उपन्यासों में सामाजिक और मनोवय ज्यानिक सरुकारों पर बात करते भारती जी कथा ग्यांगे लिखर में भी बेजोड अधिकार रखते थे। जीवन मुलिय या मुलिय बोज के दृष्टी से भारती जी का साहते विशिष्ट हैं। प्रयोगवादी काव्य तथा साहते में मनतावादी दृष्टी रखने वाले धर्मीर भारती ने आधिनिक साहते पर अपनी अमिर्चाप छोली है। धर्मीर भारती का जन्द 15 दिसंबर 1928 को इलाभाद में हुआ था। उनकी आरंबिक शिक्षा यहीं से हुई। इसे ही विश्वा विद्यालाए से उन्होंने प्येजी की उपादी भी प्रात की। इलाभाद विश्वा विद्यालाए में ही वे हिंदी के प्राद्याबग भी नियुक्त हुए। आरंब में कुछ वर्शों तक संगम नामक पत्रिका का संबादन किया और 1969 से उन्होंने प्रसिद्ध पत्रिका धर्मयुक के संबादन का कारे संबला। धर्मभीर भारती पत्र कालिता की दुनिया में अत्यां सक्रिय रहे और धर्मयुक्त्रिका का नाम भी पखर लेकं धर्मभीर भारती जी चाही पभावी था। तो भारती जी कुछ समय के लिए प्रगतिशी लेखक संक के स्थानिय मंत्री भी थे किन्तों साम्मेवादियों की कट्टरता तथा नीतियों से जल्द ही उनका मौह मंग हो गया उसके उपरां तो उन्होंने भारती संस्कुती, दर्शन, वेडान, तादिका गहना ध्यायन किया प्रसिद रचनाकार धीरें रिवर्मा के निर्देशन में उन्होंने सिद्ध साहित्य पर अपना शूतकारी परबंद किया उन्हें दिनों उनके प्रसिद्ध उपन्यास गुनाहों का देवता, सूरज का सात्मा खोड़ा, प्रसिद्ध कावे संग्रे ठंडा लोहा और गीति कावे अंधा युगतकाशित हुए सन 1972 में भारत सरकार ने उन्हें पदमश्री सम्मान से सम्मानित किया इसके अतिरिक्त भी साहित्य में युग्दान के लिए उन्हें दर्जनों पूरसकारों से सम्मानित किया गया पत्कारी तक एक्षित्य में सर्वत्षेश्ट पूरसकार, गणफ शंकर विद्ध्याथःटी पूरसकार के साथ सात्ने संगीत नाटक अकादमी से सर्वशेश नाटक कर सम्मान, भारत भारती पुरसकार, महराश गौरव पुरसकार, व्यास सम्मान, उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान भी प्राथ हुए। कहाने संग्रह मुर्दों का गाउं, स्वरगोर पित्वी, चांद और तूटे हुए लोग, बंद गली का आखरी मकान, सांस की कलम से, उपन्यास, गुरहों का देवता, सुरज का सातना खुला, ग्यारे सपनों का देश, निबंद संग्रह थे उनके ठेले पर हिमाले, पश्यत कहनी, कहनी, अनकहनी, कुछ देचेहरे, कुछ चिंतन, शब्दिता, रिपोर्टिंग योधियात्रा, साहित अविचार वस्मती, आलोचना थी इनकी लिखी हुए प्रगतिवाद एक समीक्षा, और मानव मुले और साहित्य, एकांकी थी इनकी, एकांकी संग्रह नदी प्या वीरभारती के संपुर्ण साहित्य पर दुष्टी डालें, तो इसमें विभिन्यमतों, विचारधारों, वादों और साहित्य कारों का प्रभाव स्वश रूप से दिखाई देता है। परिवार से उन्हें आरे समाज की विचार प्राथ हुए, तो गांधी जी के अहिंसा, प्रेम, बंदुत भाव में उन्हें प्रभावित किया। भावक और रोमानी भाव के इस रजनाकार ने अपने साहित्य में कलपरा और यथार्थ दोनों को समाहित किया है। उनकी आरंबिक रचनाओं पर छायावादी प्रभाव दिखता है, लेकिन शीग रही वे यथार् उनकी प्रासेत्रक्रती अंधय यूग कनुप्रिया आदिया आदिय पर अस्तित्रवावाद का गहरा प्रभाव का लिखाई देता है। इसके साथ सात प्रगतिवाद में भावदिय ने भी भाव से अपनाती चले गई। जो कुस तर्क, संधत और विवेक पुंट सहिति का अंधूलन लगा उससे वो जुरते चलेकर बारतिय संस्कति और चिंटन दिशा से जुरकर पाषषात्य और भारतिय चिंटन के 20 साहिते में संतूलन सापित किया साहितिक लेखकों में जिन्होंने भारती जी को सर्वादिक पभावित किया उनमें जर्शंका पसाद, निराला, मैथिली शरंगुप्ट, माखनलाल चतुरवेदी तथा पश्चात कवी एवं चिंतक शैले किल्ट्स और सकर वाइल्ड रिल के कामो रोलों साथ रादी हैं इन्ही सभी साहितिक परकर भारती जी की वैचादी की का निर्वान हुआ और उनके साहितिकी फ्रिष्ट भूमें निर्मित हुआ रोड़े बद्धिता और मांसिक संकीर्णता से अलग भारती जीवा सुधैव कुतुम्बंगम का भाव बोद करने वाले साथ राकार थी यही विचार द्रिष्टी उनके साहितिक आधनिक बनाती है चली आ रही बनी बनाई परिपार्डिक से अलग चलने तथा उनमें नवीन्ता की खोज करने के कारण वे प्रयोगवाद के महजवपूर्ण रसनाकारों की सुझी में शामिल हूँ अगला प्रशन है विटा आपका लेखक बनारसी दास चतुरवेदी का जीवन परिचा दिखते हुए उनकी साहितिक रसना पर एक लेख तो बनारसी दास चतुरवेदी का जन्म 24 दिसंबर 1892 को उत्तर प्रदेश के फिरोजवाद में हुआ था 1913 में इंटर की परिक्षा पास करके वे फरुकावाद की गवर्णमें ठाई स्कूल में अध्यापक नियुक्त हो गए कुछी समय बाद उनके गुरू लक्षमी धर्वाज पहिने उन्हें अध्यापन चोड़ कर आगरा आने और आर्या मित्र पत्रिका से जोड़ने का आदेश सुना दिया लक्षमी धर्वेदी जी इन दिनों आगरा से आर्य मित्र निकालते थी चतुरवेदी जी उनके गुरू का आदेश मानने के लिए तयार थी लेकिन इसी बीच उन्हें इन दौर के प्रसिदिट डेली कॉलेज में नियुक्ति का आदेश मिल गया चतुरवेदी जी को इन दौर में डौक्टर संपूर्णा नंद का साथ मिला जो इन दिनों डेली कॉलेज में ही शिक्षक्त है उन्हें दिनों इन दौर में हिंदी साहिते संपूर्णा आयो जित हुआ और उसकी अध्यक्षिता के लिए महतना गांधी आए तब चतुरवेदी जी को गांधी जी का निकट सानेत्या मिला इस सानेत्या ने चतुरवेदी जी की सक्रियता और रचनात्मक्ता को नई गती थी वश 1921 में जब महतना गांधी ने गुजरात विद्धा पीट की स्थापना की तो उनके आदेश पर चतुरवेदी जी अपनी सेवाएं अर्पित करने बहां चले गए गुजरात पावास से पहले और बाद ने भी लगातार चतुरवेदी जी ने अलेक पुस्तकों का संपाधन किया जिनमें हिंदी को राश बाशा बनाने के लिए देश बर के साहिते कारों की सन्नतियां जुटा कर एक पुस्तक के रूप में पकाशित कर गया ये कारे भी उन्होंने गांधी जी के अगरह पर किया था वसुत है एक स्थान पर ठहर कर काम करते रहना चतुरवेदी जी के पत्रकार व्यक्तित्वर से मेल नख खाता था तो ये स्वभावी ठीता कि उन्होंने गुजरात पिद्धापीत स्यावकार्ष लेकर पूर्ण का गत्ता से प्रकाशित मासिक विशाल भारत के संपाधक हो गए और कहना ना होगा कि चतुरवेदी के संपाधन काल में या पत्रिका का स्वण योग था 1930 में उन्होंने कुछ समय तक ओच्छा नरेश वीर सिंह जूदेव के प्रस्ताव पर टीकम गड़ जाकर मदुकर नाम के पत्र का संपाधन भी किया बारत के स्वतंत्र होने के पच्छा चतुरवेदी जी बारह वर्ष वर्ष तक राजे सवा के मनोनी सदसे रहे और 1973 में उन्हें पद्मभूषन से सम्मानित किया गया बारत साकार की तरफ से उन्हें कई बार विदेश यात्ताओं का अफसर भी मिला तथा उन्होंने देश भर में साहितिक संस्ताओं के उन्यान के लिए भी अनेक प्रयास किया दिल्ली के हिंदी भवन की स्थापना में उनका योगदान अत्यंत महत्पून है गांधी योग के इस महां साहिते साधका निधन दो मईए 1985 को हो गया इनकी रचनाओं की बात करें तो यूँकि साहिती त्यात्रा की बात आती है फीजी दूपे मेरे की सवश इनकी रचनाथी इसकी बात पत्तिकाओं का संपादन की अने चान, विशाल, भारत, मर्यादा, नवचीतन ग्रंथमाला इनकी थी, शहीद ग्रंथमाला में इनकी छह पुस्तके थी महात्मा गांती ने बनारसी दाचतरवेदी के समन्द में लिखा था बनारसी वाला जी की हिंदी के बड़े अच्छे साहितिकार है, हिंदी की स्वतंतर सेवा करते हैं, उनकी लिखनी मुझे पसंद है तो ये थे बनारसी दाचतरवेदी जी अगला प्रशन आपका बन सकता है, सप्रसंग व्याख्या क्या तो व्याख्या के लिए बिटा मैंने आपके दो खन लिये हैं, आप इनके अलावा भी जो मैंने आपको निबंद के एकांकी के जो दिये हैं, उनको आप थोरोली बिटा जो बनाई है, एक्पेंट करती हो वीडियो जरूर देख लीजिएगा उनसे आपको कहीं से भी व्याख्या आ जाती तो आप आराम से कर सकती हैं, पहला मैंने आपके लिए जो लिया है वो है, बीड के पिछले हिस्से में दर्शन साथ के एक प्रूफिसर दीरे-दीरे किसी मित्र को समझा रहे हैं, जनाव जिन्दिगी में तीन बटे-चार तो काफी है, पर देखिए, बाहर जाने के लिए जूट पहना पड़ता है, यही कोईशन है, यही जिन्दगी है, स्वात खराब होने पर भी दूद छोड़ कर काफी पीता हूं, जासुसी उपन्यास पढ़ने का मन करता है, पर कांट और हीगल पढ़ता हूं, और जनाब गठि के जीवन की दाशने की व्याख्या प्रसुत करने वाले सज्जन, जीवन का व्यावहारिक सूत्य समझा रहे हैं, व्याख्या है, जीवन का आदे से अधिक भाव, अनिक पकार के दवावों को पूरा करते करते बीच जाता है, यह दवाव अनिल पकारते हो सकते हैं, और आम यानि दूसरे का दवाग अपनी इच्छा के अनुसार काम ना कर पाना अपनी तबियत की जिन्दगी ना जी पाना पात्र के माध्यम से लेख़क का मानना है कि अपनी इच्छा अनुसार तो व्यक्ति एक बटे चार भाग जिन्दगी ही जी पाता है वो इसके लिए अनेक उधारन प्रसुत करते हैं जैसे एक आदमी को अपनी घर में एक टक से ही काम सल जाता है और दूसरों के लिए, यानि समार्ज में अपनी प्रिष्ठा को बनाई रखने के लिए ड्राइंग रूमें सोफे डालने पड़ते हैं यही नहीं, वास्तव में तो आदमी को एक दूती पहनने की आवश्यक्ता होती है पर अपना रुद्वा बनाई रखने के लिए अधिक से अधिक वस्तों के खरीदने की ताकत दिखाने पड़ती है हर रोज कपड़े वदल कर पहनने पड़ते हैं सब यह देखने के लिए टाई सूत पहनना भी इसी क्रम में आवश्यक है इसे ही लोग वास्तविक जीवन समझते हैं जो दूसरों के लिए ही जिया जाता है अपने मन का अनुसार नहीं मन दूद पीने का होता है पर कॉफी पीनी पड़ती है मन आसाम रास्ते जाना चाहता है जासुसी उपन्याज पढ़ना चाहता है पर विद्वान बने रहने के लिए बड़े-बड़े दाश्टे को पढ़ना पढ़ता है जिसमें उन्हें आधुनिक दशन्शास्तियों का नाम उलेक किया है अंत में वे उदाहरन देते हैं कि गठिया के रोग के कारण वे अधिक चल नहीं सकते खड़े नहीं रह सकते पर सांसारित्ता निवाहने के लिए घंटो सेशन पर खड़े रहना पड़ता है इसलिए ये सूत्र ठीक प्रतीत होता है कि हम उनके जीवन अपने जीवन तीन बटा चार हिससा सांसारित्ता के निद्वाह या सामाजित प्रतिष्ठा बनाई रखने के लिए बिताते है अपने मन के रिसाफ से तो एक बटा चार जीवन जीए जाता है अधिकार्श लोग इसी पकार का प्रत्रिम जीवन जीते है अब विशेश कया है इसमें जीवन की वास्तरिता को सुट्रात्नक तरिके से प्रस्थित कर उसे सिधाद कर रूप कहई है अगला आपके लिए विटा जो भजन था वैशन फजन वाला वह मैयनने आपके लिए वैशन फजन तो तेने कहिए जे पीर पर आई जाने रे पर दुखे उपकार करें ते मन अभिमान नहीं आता है द्धन ड़ठाले हाद रो मौन वाया व्यापय नहीं चेने, द्रड वैराग्या जैनमन मारे, राम नाम शूत अलिय लगी ज्छतल ती रथे मंन मारे। विश्णु प्रभाकरची ने इन पंक्तियों के मार्दम से वैष्णव जन के सुरूप परिश्ठी किया है वे कहते हैं कि वैशनव जन यानि कि ईश्वर का सच्चा प्रेमी उसे ही समझना चाहिए जो दूसरे की बीड़ा को कष्ट को आत्मसाथ करना जानता हूँ, समझता हूँ जो दूसरे के दुख को देखकर दुखी हो जाए और उसे दूर करने के लिए कर्म रत हूँ वेशनव जन वो होता है जो ऐसा करते हूँ मन में अभिमान का भाव भी नहीं लाता है वो कहते हैं कि वैशनव जन वो होता है जो लोग में सबकी बंदना करता है यानि सबके सामने नम्रता से जुखता है किसी की निंदा नहीं करता है जो मन वचन कर्म से यानि कि मनसा वाचा कर्मना निश्चल बनकर सदय उपरीत में लगा रहता है आथात बानी से द्रण रहता है आचरंड में द्रण रहता है और मन से भी द्रण रहता है पर ना तो अशांत हो सकता है और ना अस्थे वह सत्य को देख लेता है और फिर निश् दूसरों के धन पर कुदिर्श्टी नहीं रखता है विश्यष क्या है शांतरस का काव्य है सरल सहज भाषा है गीती काव्य है बहुत कम शब्दों में सज्जन व्यक्ति का परिच्चे दिया गया है तो यह विटा प्रशन था आपका व्याख्या क्या इसके इलावा कुछ प् व्यंगि का सार अपने शब्दों में दिखो तो अंगत का पाउं भी श्रीलाज शुक्र का व्यंगि लेख है इस व्यंगि में रचनाकार ने आदनिक शिक्षा संस्कारों में परले बड़े लोगों के जीवन प्रमकी जांकी दिखा कर उनके दिखावती और डौंग से बरे अंसार को उजार क्या है outdoor कि है लेककak intersection जाकर लोगों को विदा देने के चलन को नापसंद करता है पर मित्र होने के नाते तरह उसके पत्म शेणी में यात्ता करने की कारण यानि उसके सामाजिक स्थर से उंचा होने की कारण उसे विदा देने के लिए उन्हें रेड़ी सेशन पर जाना परता यानि कि मित्र जो है उसका स्टेटस, सोशल सेटस अच्छा है इसलिए मित्र लेकर जो है ना पसंद होते हुए भी अपने मित्र को स्टेशन छोड़ने जा रहा है बड़े बॉस को विदार देने के लिए अने अने अनेक मित्र भी वहाँ उपस्तित थे तो स्वामी भगत होने के नाते उन्हें मालाएं पहना रही थे सब एक एक करके उनसे हाथ मिला रही थे मित्र भी सबसे दो-चार रस्मी बाते कहकर अपने पर्थां च्रेणी के डिब्बे के सामने खड़े हो गए थे जिस्टे की गाड़ी चलने पर वे तुरंत उसमें चड़ सकी सिगनल हो चुका था पर गाड़ी अभी चल नहीं रही थी इसलिए उसने उपस्तित लोगों से बाते करने शुरू कर थी उन मेंसे एक आदमी जो ऊपर ही मन से हर काम की आदमी को दावत के लिए बुलाते थे वे उसे और हर आदमी हसका टाल दिया करता था उसने उनके घर ना आने की शिक है कि मित्री ने उतर दिया इस बार आउँगा तो आपके ही यहां रूँगा उसने कहा इस उसना दीजिएगा तो मोटर लेकर स्टेशन आ जाएगी स्वश्ट है कि वो अपनी मोटर का हवाला देकर अपने स्रामाजिक स्टर को दिखाना चारता है मित्री ने कहा इस तकल्लूफ की जरूरत नहीं है मैं तो आपके घर के सदस्य की ही तरह हूँ इस दिखावटी बात पर भी मित्र को उसी भाशा में जवाब देता है की बाते कहतर अपना समय बितानी लगते हैं आप तो मात्र गारी के चलने का इंतिजार था पर सिग्नल होने के बावजूर्ट गारी चलने का नाम नहीं ले रही थी अतह बिदा लिने वारों ने फिर तरह तरह की बाते करना शुरू किये जैसे आपके यहां से जाने की बात प्लब सुना हो जाएगा कुछ दूसरे पांच ग्रेट के इंतिजाम में लग गए कुछ बुक्स्ट्राल पर चले गए तब ये एक स्थानीय पुराना नौकर दिखाई पर गया उसे देखते ही अचानक मित्र के मन में समाज की समाजवादी व्यवस्ता के पति विश्वास पैदा हो गया वे हसकर उसकी प्रशंसा करने लगे तब यह रोकर अपनी पाईबारी के पतियां सुनाने लगा तब ही गाड लंबी सिटी बजाते हुए उधर से निकला हैट लर्ट ने उसे पूछने की कोशिश भी की पर वो उसे अंसुना कर आगे निकल गया लोग परिस्थिती बज़ फिर मित्र के साथ से मटाए गों फिर कर लोगों ने कुछ छोटे-छोटे गुट बना लिए गाड़ी अब भी नहीं चली इंजन सींसी तो करता रहा पर गाड़ी अंगत के पाउं की तरह वहीं टिकी थी अंत में वही बीड के पिछले हिस्से में खड़े अपने किसी मित्र को समझा रहे थे जनाप जिन्दगी में तीन बटे-चार तो दवाव है कोईशन का बोलवाला है बाकि एक बटे-चार अपनी तबियत की जिन्दगी है इस सच पर कुछ लोग धीमे से हैं से तब ही अचानक गाड ने सीटी दी और गाड़ी हिली लोग बाग दोड़े आए सबने मित्र से एक बात फिर हाथ मिलाया तब ही एक ग्यक्ती दोड़ कर आए और जलदी से हाथ मिलाकर बड़ी हसरा से कहने लगे काश ये गाड़ी यहीं रह जाती और यहीं पर व्यंगे लेक समाथ हो जाता है तो निश्करश यही है कि अंगत का पाउए खिंदी मुहावरा है जिसका मतलब है एक ग्यक्ती का बहुत भारी होना लेकिन उसका परिणाम समानेता है किसी अन्यके उपकार में होता है इसका मूल अर्थी है कि एक ग्यक्ती अपने बोज को लेकर बहुत असाहाय महसूस करता है लेकिन उसका प्रयाद किसी अच्छे कारण के लिए होता है और उससे अच्छे परिणाम मिलती है लेकिन यहाँ इस मुहावरे को व्यंगे करने के लिए पयोग किया गया है और थे इनके ना चलने को इससे जोड़ा गया है साथ ही अनेक मुद्धों पर यह मुहावरे इस व्यंगे में कटाक्ष करता पतीत होता है अगला प्रशन है आपका लोब और प्रीति निबंद का पतिपाद है लोब और प्रीति आचारे रामचंद शुक्ल का एक मनोविकार संबंदी निबंद है इस निबंद में उन्होंने मानविय भावों लोब और प्रीति का विस्रत प्रिश्रेशन किया है आचारे शुक्ल के मनोविकार समंदी निबन्ध हों, मनुशय की विविन भागवत तवतिया उद्घाटी धूनिया मानाप और मनोविकार समंदी निबन्ध मातर मनोवध अज्यानिक निबन्ध नहों कर पिछारात नगती है उन्होंने दूसरे शब्दों में कहा जाए तो ये निबंध ना तो शुद्ध रूप से भाव करधान है और ना ही वैचारिक चिंता मनी भाग एक में उन्होंने स्वयम लिखा है कि इस पुस्तक में मेरी अंतर यात्रा में पढ़ने वाले कुछ प्रदेश है यात्रा के लिए निकलती रही हैं बुद्धी पर हर्दय को भी साथ लेकर इस कत्रन से ये स्पष्ट होता है कि निबंध में प्रमुक्ता बुद्धी तत्यों की है कि उसमें हर्दय तल्दी विदिमान इस निबंध में शुकल जी ने विस्तरत रूप से लोब और पृती का सुरूप स्पष्ट किया है उनोंने दोनों की परिभाशा देकर उनके तार्किक तुलना करते हुए जीवन के अलग-अलग पक्षों को स्पष्ट किया है इन शब्दों की वहचारिक प्रिष्ट भूवी पर पकाष डालते हुए वे लोब को वरिवाशित करते हुए लिखते हैं कि किसी प्रकार का सुख या आनद देने वाली वस्तु के संबंद में मन की ऐसे स्थिति हो कि जिसमें उस वस्तु के अभाव की भावना होते ही प्राप्ति, सानेद्या या रक्षा की प्रवल इच्छा जट पड़े लोब कहते हैं शुकले जी की लोब के संबंद में दी गई प्रिवाशा जे कुसमें तो पून बिंदू उभर कर हमारे सामनी आते हैं प्रिटि या प्रेम कहते हैं इन दोनों को परिवाशित करने के बाद ये इनके मध्य भीड बताते हुए लिखते हैं कि लोब सामान्य उनमुक होता है और प्रेम विशेश उनमुक होता है यानि लोब किसी भी वस्तु जैसे संपति जमीन धन आदी से हो सकता है लेकिन प्रिटि किसी विशिष्ट से ही होती है लोब पर अपने विचार लगते हुए आगे लिखते हैं कि लोब का एक रूप किसी वस्तु के अच्छे लगने से संबंदित है इन तो किवल अच्छा लगना ही लोब नहीं है अपर तो किसी वस्तु के प्राथ होने, दूर ना होने देने या उसे नष्ट ना होने देने की तीवर इच्छा भी लोग के अंतरगत ही आती है इस प्रकार शुक्ल जी अच्छे लगने वाले इच्छा भाव को प्रीति और नष्ट ना होने देने किया कांख्षा को लोग दे रूप में बल्विप्रत करते हैं जो चीज अच्छी लग रही है वो प्रीति है लेकिन जो चीज हम नष्ट नहीं होने देना चाहते हैं वो लोग है इस भाव को और अधिक स्वष्ट करते हुए आचारे शुक्ल ने लोब और प्रीति का विवेचन समाजिक द्रिश्टी से भी किया है पेहासे अधियंगे को समाहित करते हुए आगे बढ़ते हैं और धन के संदर्व में लोग पर अपने विचार रखते हुए लिखते हैं कि आज की राजनीतिक समाजिक धार्मिक बातें कीवल धन पर आशे थुकर रह गई हैं उन्होंने अपनी लोग कोन मुखी भावना को इसने बढ़ में विवेद स्थालों पर प्रसुद किया है लोभियों पर व्यंगे काबान चलाते हुए उन्होंने लिखा है कि मोटे आग्मियों तुम जरासा दुबले हो जाते अपने अंदेशे सही सही तो ना जाने कितनी ठट्कियों कर मात चल जाता यह लेक अपनी सामाजिक शोशन पर गहरा व्यंगे करते हुए अमीर गरीब का व्येद स्पष्ट किया है यह व्यंगे वाण उन संपना तैचालियों के लिए है जो लोग में आगा दरीब लाचार लोगों का शोशन करते हैं यह बंद में शुक्रिजी ने लोग के दो भीद बताने हैं एक सामाने और दूसा विशेष्ट वे लिखते हैं कि अच्छा खाना अच्छा कपड़ा अच्छा घतता धन इससे यह सब वस्तों सुलब होती है सबको भाता है सबको उसकी प्राप्ति की आकांक्षा है उन्हें लेकाक सामाने लोग के अंतरगत मानते हैं सेवे सहज वरती कहते हैं और सपष्ट करते हैं कि इस तरह का लोग विवय की सामाजी केंदा का पात्य नहीं होता इन तो समस्या तब शुरू होती है जब कालांतर में सामाने वस्तों की प्राप्ति है तो मुद्रा की बात की जाती है जो बाते पारसकरिक दृष्टी से धर्म की दृष्टी से की जाती थी वेवी रुपई पैसे की दृष्टी से होने दगे राज धर्म आचारे धर्म वीर धर्म सब पर सोने का पानी फिल गया सब टका धर्म हो गए इन जब बातों को धियान में रखते हैं विशुक्ले जी ये निश्कष निकालते हैं कि लोग आज के युग में धन पर ही किंदित हो गया है वे लिखते हैं कि विभिन्न मरो विकारो की तुल्ला में लोग का स्थाई को अधिक रहता है इस भाव में अन्य भावों को संपीड करने अर्था दबाने की शम्ता अधिक होती है लेकक ने लोग के तुल्ला प्रोद जेकर इस भाव को स्पष्ट किया है लोग के अन्य भावों पर हावी हो जाने का अधारन देते हुए वे लिखते हैं कि जो लोग अपना मान, अप मान के भाव को, करुणा और दया के भाव को न्याय, अन्याय के भाव को यहां तक कि अपने कश्ट, निवारन, या सुख, भोक की इच्छा तक को दबादें पैं मनुश्यता कहा तक रहने देगा सबस्ष्ट है कि आचारेशुक्ले ने लोग के सामाडिक तभाव के उधारन के द्वारा इसके नकारात्म पूब का विवेचेंट किया है आचारेशुक्ले राष्टर प्रेम के समठ थे उनका रचना काल भारतिय स्वादीन ता अंजूलन का काल था देश प्रेम की परबल अभिविव्यत्तित अत्कालिम देखकों की रचनाव में देखी जा सकती प्रेम की व्याख्या करते हुए आचारे शुक्र 하지만 देश प्रेम को प्रेम की पहली सिधी माना है उन्होंने लिखा कि देश से प्रेम की चाहर रखने वालों को सर्व रथम देश से परिचित होना चाहिए यदि किसी को अपने देश से प्रेम है तो उसी अपने देश के मनुश्य पशू, पक्षी, लता, गुल, मुपेड, पत्य, वन, परवत, नरी, निर्धर सबसे प्रेम होगा, सबको अचावरी रिष्टी से देखेगा शुकल जी का मानना है कि परिचय ही प्रेम का प्रवर्तक है, बिना परिचय के प्रेम नहीं हो सकता वे यह मानते हैं कि यदि देश प्रेम के लिए रदय में जगह बनानी है तो देश के बास्तविक सुरूप से परिचित होना और अभ्यास्त होना पड़ेगा क्योंकि देश प्रेम सानेध्य से ही संभव हो पाता है लोग और प्रीति निबंध में आचारे शुक्र ने प्रियवस्तु संबंदी इच्छा के दो भे लिखिये हैं इच्छा की प्राप्ति की इच्छा तथा नश्ट ना होने देने की इच्छा इसके दुतिया पक्ष को वे रक्षा की इच्छा की नाम से अभियत करते हुँ लिखते हैं कि रक्षा की इच्छा भी दो प्रकार की होती है स्वायत रक्षा की इच्छा अथात अपने अधिकाल में रखने की इच्छा और स्वायत रक्षा की इच्छा यानि की केवल बने रहने देने की इच्छा उनोंने लोब का एक रूप ऐसा भी माना है जिसमें मात रक्षा का भाव मिलता है देश प्रेम के साथ साथे घर का प्रेम इसी लोग के इंतरगत तुई कारती है लोग और प्रिती दोनों के केंडर में सुख और आनननदी की इछा क्अफ़र निवारी मानती है इसकी व्यापकता को प्रसुत करते हुए वे लिखते हैं कि जिस भी समाज में लोग की रक्षा की इच्छा रूप कारण लोगों की व्यापक दुश्टी हो जाती है वो देश के लिए प्राणटक ने उच्छावर कर दी प्रीति के संबन्द में शुक्री जी के विचार वियस सहज एवं सपष्ट हैं उनका मानना है कि मूल भाव में लोग और प्रीति एक समान है जिन्तों वास्तों में उनमें कुछ अंतर है उनके मतानों साथ सामाने रूप में किसी वस्तों के प्रति मन में जो ललक होती है वह लोग है और किसी व्यक्ति विशेश की चाहब प्रीति है मानना का मानन के साथ संबन्द सामाने लोग से अलग अधिक जटिल गूड तथा व्यापक है जहां वस्तु के प्रति लोग के आश्रे और आलंबन प्रथक प्रथक होते हैं वहीं प्रेम में आश्रे और आलंबन का एक्या हो जाता है प्रेम में आलंबन और आश्रे ना किवल चीतना संपन होते हैं वरन एक दूसरे के रूप में बदल भी जाते हैं अर्थात आश्रय आलंबन बन जाता है और आलंबन आश्रय यूंकि प्रीति लोब से अधिक बोर होती है। उनका मानना है कि प्रेम का पूर्ण विकास कभी होता है जब दो हुदय एक दूसे की और क्रमशा किस्ते हुए चले जाते है। शुकले जी ने प्रेमी और प्रेयसे की मनुवरती का विस्तर विवरन दिया है, वे प्रेम के दोग शेत्र मानते हैं, बैयक्तिक शेत्र तथा समाजिक शेत्र, ये सारा का सारा मैने निबंद बगर है ये सारे की सारे, तो इनकी परसनल जो वीडियो जबनाई हुए आज़ा परक उनमें अच्छी तदा से अस्टेन किया हुए है, तो वहां से आप समझ सकते हैं, पहले एक्षेत्र में प्रेम का प्रभाव सीमित रूप में रहता है, जिसे उन्होंने एक आंतिक प्रेम का है, दुसरे प्रेम का प्रेम सामाजिक स्तर पर होता है, त uda हितकारी होता है या ब्यापक होता है तता साहस और वीर्टा से भरा रहता है क्योंकि इसमें कर्तवय निष्ठा, डर्ड़ता, धीर्टा नहीं धोती है एकांतिक प्रेम का ख्षेत्र सामाजिक्ता और पारिवारिक जीवन से भिने रहता है इसके उदाहरन स्वरोप शुकले जी ने प्रश्न कर्पति गोवियों के प्रेम को रिखांके किया है भी कहते हैं कि भक्ति मार्ग में आने वाले लगभग सभी प्रेम एकांतिक ही एक कांतिक प्रेम से अलग प्रेम का दूसरा रूप वह है जो लोग जीवन चे जुड़ा रहता है यहां प्रेम लोग जीवन के मध्य ही गटिद होता रहता है इस प्रेम का फलक ब्यापक है, प्रेम के दिवे प्रकाश दे प्रेमी को अपने सौंधरे और चारो और सौंधरे ही सौंधरे नजर आता है जिसके प्रभाव सेवे अत्यंत उत्सा और उमंग से साथ संसार भी अपना कर्म करता चला चाता है और कर्म सवंदर्य की पतिती स्वेहं भी करता है तथा प्रियत्म को भी करवाता है यहां शुक्लय जी ने राम के द्वारा प्रेम के आदश करपना किया नेकक ने प्रेम का सिर्फ यही रूप चित रितना कर अलग-अलग परिश्टियों का भी उड़िक किया है जैसे गोपियों और प्रिश्टियों का प्रेम बंकिम चंदर चटर जी के उपन्याद दुर्गेश नंजिनी के पात्रों का प्रेम आदे तो निश्कष है इस निबंद में आचारे शुक्लय ने रदय की दो कोमल व्रतियों करुना और प्रेम पर भी चर्चा की है उनका मानना है कि प्रेम के माध्याम से जब अपने प्रियों को मनाने की कोशिश हो हो जाती है तब करुना का सहरा'S करुना और दया के शृत प्रियासे प्रेम का कंड़ा करना ही प्रेम का एक्मात उद्देश मतों हुत हरा है तब इस प्र कारका की स्थित copies के अचारयों के अनुटसा रस नहों कर रसाभास माचग होती है उन्का कहना है कि प्रेम कावय में रूप का लोग जी प्रेम का प्रवर तक दिखाया जाता है पर प्रेम का कारण सिर्ट नहों कर रूप जोन से अलग साहचाड़य का भाव देज़ निश्वास और अश्रू भी होते हैं तथा है श्रूला पर उचल पूपी प्रेम का फरक इतना विस्तरत हैं कि इसमें आनप्रतनक और दुखातनक दोनों तरह के मनोविकार समाहित होती हैं यही कारण है जिर शंगाण के दो भेदियोग और समय लियोग लिये जाते हैं और शंगाण को रस्राप आचा जाता है अगला प्रश्या पिटा बसंथ आ गया है निबंध का सार अपनेे शारों में beep बसंथ आ गया है निबंध अज़ारी प्रसाद विवेडी के अशोक के फूल नमक निबंध संग्रह से लिया गया है यह निबंध संग्रया 1948 में पकाशित हुआ था उस समय दुवेली जी शांती निकितन ने अध्यापन कर रहे थे संग्रया के कई निबंधों में शांती निकितन के परिवेश का जिक्राता है तो यहाँ पर हम इनका जो ही है निबंध ऐसका सार कर लेते हैं निबंध के आरम सही लेखा के अपने आस पास के कई पिरों का चितरन करता है और यह दिखाता है कि इन पिरों पर मुद्ध निच्छाई हुए यह सार हमें कर लिया है पहले इसका पार्ट का सार हम लोगों ने पहले कर लिया है यह प्रशन हमारा हो चुका है अगला प्रशन है शायद एकांकी का प्रतिपादे लिखो यह बहुत इंपोर्टेंट है इसको हम लोग कर लेते हैं शायद मोहन राकेश जी द्वरा रचिते के एकांकी रूपी बीजनाटक है मोहन राकेश ने इसे बीजनाटक की कहा है यानिकि इसे एकांकी ही माना जाता है। इनकी भूमिका हमने इसकी भी पढ़ लिया प्रतिपादिया पढ़ेंगे इसका हम लोग। शायद एकांकी जिसे नाटे प्रयोकी दिश्टी चें मोहनाकिश ने बीजना तक कहा आपने आपने एक नई विधा है। आज के भाव दौड़ वाले अर्थ योग में प्रतिय व्यक्ति अन्रवत जीवन जीने को मजबूर है। यानकी मशीने जीवन जीने के लिए हम सभी लोग मजबूर है। प्रप्रदी तथा आसपास के अने विधियों के विशय में जानना तो दूर वो अपने आसपास से भी अब्रिचित होते चला जा रहा है। व्यक्ति का लक्षे केवल अर्थ प्राक्ति रह गया है और भावना तथा विवेग से वहशूने होता जा रहा है। इन तो यदि कोई व्यक्ति इस भाव दोर से हट कर जीने का हलग होजना चाहता है तो एक प्रकार की मिराशा, पिशाज और भुटन का शिकार होने लगता है। जीवन में नित्य प्रते की दिंचर्या से हट कर जीने की कोज में जब व्यक्ति बटकने की कोशिश करता है तब शायद ही उसे गंतव्य या जीने का मार्ग मिल पाए मध्य वर्गिय परिवार की वेडम बना को मुल आधार मान कर मुहन डाकेशने इसे कंगी ये रचना की का अभाव उनको बुरी तरह सताता है इसलिए अभाव पीडित होकर निराज तथा असाहाई जीवन बिताना उनकी नियती बन जाती है एकांगी के पात्र मेश्री खाने की मेश पर से जूटी प्रेटे हटाते हुए पर उसे पूस्ति या जो रेसिंग गाउन में हाट डाले कि इसे अन्य दिशाक्री वो दिख रहा है फिर सोचने लगे और फिर इस एकांगी का मूल मंत रहा और अंतिम सकते है तो ये फिर जो है इस एकांगी का मूल मंत रहा और अंतिम सकते है फिर का मतलब यही चीजे रिपीट होती रहती है जो इन दोनों की जिंदगी में बार बार आता रहता है जिसे टक्रा कर मौन रहन इनकी आने बारेता है, मतलब दोनों इसे टक्रा के मौन हो जाते हैं पुरुष आंके जबकाती हो कहता है नहीं परन तो यहां यह नहीं का मतलब है हाँ इस तरह उनके जीवन में बहुत सारी ना और हाँ एक दूसरे में बदलते रहते हैं पुरुष का टहलने में मन नहीं लगता है पुरुष शाम को खाना खाती समय पुरुष का मन उदास हो जाता है बैसे दोनों के मन में अभाव और सट पताहत है इस्त्री पुरुष को मन बहलाने के लिए सूरत जाने की सलाह देती है लेकिन पुरुष सोचता है कि कहीं भी जाकर क्या होगा, सब जगा एक जी है, इस्त्री को बार बार हाथ का एक्जीमा सताता है, जो फिर से उभर आया है, पुरुष के सिमित्र देव के सबाद ले से, ट्रांकफर से उदासी महसूस हो रही है, उसे अपनी कमीज में टंगा पैन भी नहीं मिलता जिसका उपे हो, रोज करता है, कभी वो कहता है कि जाने क्या बात अभी दिमाग में आई थी, अचानक गयाब हो गई, उसे कई बात याद रहती है, पर स्थी के लिए दवाई लाने की बात याद नहीं रहती, वो जलता ही रहता है, एक बार वो पहार पर जाने का विचार करता है, कि कुछ दिन वहाँ बिल्कुल अकेल आ रहा हूँ, पुरुष की इस ओब से त्री भी परिशाने, वो कहती है, हाँ सच, धक्या खाते फिरती है, दिन बर स्कूल से बाजार और बाजार से घर, और तुम कुछ नहीं रहते, फिर भी, मेरे हुआ सोचता रहता है, मेरे अंदर ना जाने किस चीज की उदासी बनी रहती है हर वक्त, एक साथ 25 चीजे हथोड़े मारती रहती है दिमाग पर, इसली कहती है, मैं तो समझते हूँ, कि तुम सोच सोचकर उदास नहीं होते, उदास रहते हो, तुम वही कुछ चाहते हो, ज चायद उनके घर में भी कोई अपना बच्चा हुआ होता तो संबह होता है, उनकी उदासी जरा तो कम होती, पापबा मामी बनने की एक अतरति सी चाहत दोनों के बन में है, बिल्ली का बच्चा पालना इसी कबती है, दोनों की अपनी-अपनी मजबूरियां होने के कारण, यह मिलकर कहीं बाहर नहीं जा सकते, कोई इसरी को भी लगता है कि अच्छा था ना घर बसाते ना नौक्री करते, पुरुष को लगता है कि हर आदमी की अपनी अलग जिन्दगी होनी चाहिए, इसरी पूसती है बिना घरबार के, तो पुरुष अनिश्चय के स्वर में उत हमें खुश लगते थे, अब लगता है, आसपास के लोग दुखी हैं, हम भी दुखी हैं, कभी वो कहती है, जिन लोगों के बारे में कहा करते थे कि वे मैच्योर हैं, पताओ उन्हें कौन दुखी नहीं है, इस वकार वो पूरा नाटा कि स्वरी और पुरुष के बीच के आगे बढ़ता है, वे दुनों सोने का पैतन करते हैं, रजाई कुलती है, वे इसली कहती है, अच्छा, कर फिर बात करेंगे, देखो, शायद, इसके बाद ही पुरुष करवट बदल कर मुह उसकी तरफ कर लेता है, तब फिर से उन्हें दरार भरवाने की वात यार रखने पातल परिचर में लिखक ने और कोई नहीं कहकर इस परश्ट कर दिया है, कि दोनों के भी सब को जैसे चुको गया है, दोनों का एहम और सेंसिटिविटी परस पर टकरा कर इसे कांकीपन को और भी गहरा बना देते हैं, देखा जाए तो, शायद में कथ्या कहने योग पादों के बल पर मानसिक तनाव की पत्य कर भूती को यहां कथ्या बनाया गया है, इसने पुरुष का वास्ताविक जीवन से बचने के लिए प्रसंग हीन बाते करना जैसे पुरुष का माचिस खोजना और स्त्री का बार बार मरम की बात करना इस्तितिकी निर्थकता को औ अधये नातक अते भावुकता में जीने वाले दiçãoपतियों की गुटन का आलेग है जो प्रुफेसर नारयान राजू के अनुसरा सम्काली जिन्दगी के ब्रत को निरुबद करने वाले इस बीजनाटक में असाधारन संदर्बो के बीज में, साधारन और साधारन के बीज तो यह था आपका निश्कर्ष शाय देखांगी अगला आपका आखरी प्रश्ण विटा थेले पर हिमाले का सार इसका सार विटा बहुत जरूरी है मेरे इस साथ तो आपको सभी की सभी पाटों का सार एक बार जरूर पढ़ लेना चाहिए तो प्रशिद रचनाकार धर्म वीरबार्दी ये प्रचरित निवन संगरे ठेले पर हिमाले के इसी शीशक्स एक यात्रा व्रतांत है इस यात्रा व्रतांत में कौसानी के प्रप्रतिक्स वंदर है और इस मनुरम स्थल पर उनकी रोमांचा क्याता का वड़न है ये रचनाकार अपने एक मित्र के साथ एक पान की दुखान पर खड़ा है वहीं से एक बर्फ वाला ठेले पर बर्फ की सिलियां लेकर गुजरता है उसे जाते हुए देखकर अल्मोडा से तालुक रखने वराम का मित्र तहता है कि बर्फ तो हिमाले की शुगा है इस थंडी चिकनी चमकती वर्फ से उती भाव को देखकर लेकक के मन में अनेक भावत पनों होते हैं इन भावों को लेकक अपने मित्र से साजा करता है वो कहता है कि हिम से ढके हिमाले की शुभा अतुल नहीं है लेकक ने उस हिम राशी को करीम से देखा था जिसकी याद उसके मन पर एक खरूँची छोड़ जाती है और समय आने पर बार बार उसकी याद आती है लेकक अपनी एक यात्रा कानुभा मित्र से साजा करते हुए कहता है कि हिम राशी को देखने के लिए मैं अपनी पत्नी के साथ कौसानी की आतर पर गया था बिन्यानी ताल, रानी केट, मजी काली के भयानक रास्तों को पार करते हुए पोसी पहुचे थे पोसी तक का रास्ता वेहर सूखा, कुरूप और उबर खाबर दिखा उस कष्ट प्रत सूखे रास्ते पर पानी और हर्याली का तहीं नाम नहीं था पूरे रास्ते सूखे पहाड नजर आ रहाए थे, एक तो रास्ता कष्टों से भारा हुआ था उस पर बस का ड्राइवर नौ सिखिया और नापरवाग जिसके कारण सभी आत्तियों के चेहरे पीले पड़ गए थे सभी की हालत खराव हो चुकी थी, लेका कपने साथियों सहित कोसी उतर गए और कौसानी जाने के लिए बस की पतिक्षा करने दे लगबग दो गंटे बाद एक दूसरी बस आई जिसमें लेका के परिजित शुकला जी थे इन्हीं शुकला जी ने कौसानी के लिए लेका को प्रोसाहित किया था शुकला जी के साथ एक दुबले पत्ले विर्तिक सेन भी थे जो चितरगार थी जब उनकी बस कोसी से चली तो रास्ते का सारा द्रशे भी बदला हुआ नजर आया कल-कल करती कोसी नदी के तरफ पर चोटे-चोटे गाउं मकमली केत तता सुमेश्वर घाटी की सुंदर था उनकी आपको सुकून पहुँचा रहे थे उनकी एक सायोगी में तुने बताया था कि ये स्थान सुड्रलनेट ले भी अधिक सुंदर है तता गांधी जी ने भी अपने प्रसिद्र ना सत्य योग नामक पुस्तक के रिजना करने के लिए इसी स्थान को चुना था तो कौसानी सुमेश्वर घाटी के उत्तर में परवत की चोटी पर बसा एक चोटा सा गांधा बस धीरे धीरे अपने लक्षय की ओर बढ़ रही थी लेकिन कुछी देर बाद लेका का मन निराश होने रहा जयो जोन की बस कौसानी के समीब जा रही थी कोसी नदी के तट की ये सुन्दर्टा समाप्त होती नजर आ रही थी अपनी इसी विवश्था बरे भाव सिर्वे कौसानी के बसर्ड़े पर पहुंच रही लेका गधर्मीर भारती ने कौसानी के सुन्दर्टा का जो वणन सुना था उन्हें वहां वैसा कुछ भी देखने को नहीं मिला इतना ही नहीं जिस हिम्ते दर्शन के लिए वो कौसानी पहुंचे थे उसका कहीं कोई चिन्ह नहीं था कुछ एक्षण में जब उन्होंने बस से उतर कर घाटी का सुन्दर्टा देखा तो वे सब स्थब रह गए वोस अंदर इतना निशकल अब था कि लेखख के मन में आया कि जूते उतार कर पाउं पोँच करी धती पर अपने चाहिए लेखख की नजर ने दूर घाटी को पाल किया और खितिस तक केले केट वनो नदियों के बाद बादलों के दुंदलके में उन्हें परवत देखाई दिया दीरे दीरे बादलों के हटने पर डेखख ने उस परवत पर बर्फ को देखा उन्हें प्रसंद हो कर चिला कर कहा बर्फ वह देखो साथ के सभी यात्रियों ने उसों देखा और देखते देखते में परबत बादलों में फिर लुप्त हो गया चणबर के लिए हिम्दर्शन से सभी के मन में अब तक की व्याब तक की नता धुमिल हो गई और वे पसंद नहों थे उनकी रास्ते भर की धकान पूरी तरह से धूर हो गई हिमालाय के सभी के सभी के सभी को फिर से देखने के लिए सभ्याकूल होकर बादलों के चटने की प्रतिक्षा करने लगे इसी समय गंबी शुकलाजी बस मुस्करा का देख रहे थी मानू ये कह रही हूँ देखा को असानी का जादू अपना समान डाग बंगले में रखकर सब बरांदे में बैठे दीरे दीरे बादलों के चटने का दुश्य देख रहे थे एक एक कर घाटी के सालने के परवन दिखाई देने लगे जिन पर नई नई बर्फ जमी हूए थी इस तो अंदरे को देख कर लेकाक अपने मन की दशा को व्यक्त नहीं कर पाया अगर लेकाक इस द्रशे का वड़न कर पाता तो फिर उसके रदय में वड़न ना कर पाने की कसक ना रह करी होती लेकाक को लगता है कि हिमाले की ही तलता ने अपने सुक दुखों को दूर करने के लिए तपस्वी और साधा के हाँ आते है उनके मन में ये बाव भी आया कि ये बर्फ कितनी पुरानी होगी ना जाने कितने कालोसी अभिनाशी हिम बर्वतों पर जमी गोगी ये सब देखते देखते सूरस डूर में लगा और ऐसा लगा कि धीरे धीरे ग्लेशियरों में पिगला हुआ केसल बहने लगा है अंधेरा होने पर लेकाक और उनके साथी इद्रशे को आँकों में बर कर उठते हैं और चाय पीने चले जाते हैं अंधेरे में चांद के आगमन पर लेकाक को लगता है जैसे हिम सो रहा है हिमालाय की चोटियों और हिम का दशन करने पर लेकाक धनवीर भारती को ये एहसास हुआ कि वास्तलिक और काल्पनिक सौंदरे के बीच का बेज निश्रिती पाटा नहीं जा सकता उस खण विशेश में लेकाक सौयम को निश्र दता की स्थिति में पाता है वे विजार करता है इस हिमालाय को देखकर लोग क्या-क्या नहीं लिख लेते पर मेरा मनिक कविता तुदूर एक शब भी नहीं रच पारा है पिशाल हिमालय के सामेवाय स्वयम की लगता से रूबरू होता है, उसे लगता है कि हिमालय उसे उसके समाह में और उचाउटने की चुनाती दे रहा है सैसा लेकख का ध्यान से अपरी सेन के द्वारा गाई जाने वाली रविद्रगी पंक्तियों से तूटता है से अतिंत प्रसंते और शी शासन करते हुए हिमालय को देख रही थे उनसे पूटने पर उन्होंने लेकख को बताया कि वह हिमालय को हर पर स्क्तिक से देखना चाहते है अगले दिन लेकख को और उनके साथी नीचे घाटी में उतार का वैजनात की यात्ता करते हैं आपके से अतिंत यहां कि वह को दो आपके सी चाहते है उसके बार बार अपनी और आपकाशित करती है वह हिमालय को संदेश बेजने के लिएMMालय को एब लोटकर अबशे वहाँ जाएंगी क्योंकि उनका मन उन्हीं पवित उंचाईयों में रंगता है। तो निश्करश यह है कि इस लेग की भाषा वड़न, विवरन, विम्बांकन, चित्रांगन के विशिश्च तुताव को अपने में पूर्टा समेटे हुए है। इसमें रोमांचकता, सहजिता, सरलता रता आत्म यह भाषा स्वाभावित मृदुल इबं गंभीर होने के साथ साथ विशय के अनकूल भी है। उनका यह लेग ठेले पर ही माले एक बहुती सहट सरल भाषा में लिखा गया रोमांचक यात्रा ब्रतांत है। उन्होंने न्यानी ताल से कौसानी तक की यात्रा का बड़ा ही आकाशक धंग से वरनन करके पाता को मंतर मुखती है। या हिंदी साहिते जगत में अपनी रचना धर्मिता के लिए ज़दा समरनी आ रहे है। यह था आपका अन्या गध्या विधाई का सेंपल पेपर एक तरी किसे कह लिए। जो कि आपके बी ए प्रोग्रम समस्टर फू चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। आपके परिक्षाओं के लिए आपको बहुत सारी शुबकाम राएं और जरूर बताईएगा कि आप अभी पर हुआ कैसा रोटे। तो अब अगर आपको कोई डाउट है तो आपको कमेंस ल अब कर दो आपको किन-किन बातों को ध्यान रखना है यह तारा का सारव अच्छी तरह से देख लीजिए और इशुरने चाहतों आपको बहुत बढ़िया जाएगा पेपर कैसा गया मुझे आपके बताईएगा जरूर अब अगर फिर से आपकी परिक्षाओं के लिए आप झाल झाल झाल